जय हिंद, नमस्कार, मैं सुनील वर्मा आपका स्वागत करता हूं Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर। आप सभी को गुड मॉर्निंग, आप सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है ADVANCE ECONOMY की क्लास में। आज से हम एक नया सफर प्रारंभ कर रहे हैं और उद्देश्य यह है कि इस विषय को आसान बना दिया जाए। हालांकि यह विषय बहुत आसान पहले से ही हो चुका है। आप में से जितने स्टूडेंट इससे पहले की जो बेसिक इकोनॉमी की क्लास थी अगर उसको ज्वाइन कर चुके हैं तो मेरा पूरा भरोसा है कि उनका यह जो विषय है आसान हो चुका है, इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब प्रश्न आपका यह आएगा कि सर जब आपको ADVANCE ECONOMY पढ़ाना था तो आपने बेसिक इकोनॉमी वाली क्लास अलग से क्यों चालू की? क्योंकि इसलिए दरअसल आपको पिछली क्लासेस में या फिर जो आपका जो स्कूली, अ, स्कूलिंग का दौर रहा है उसमें इकोनॉमी ठीक से नहीं पढ़ाई गई थी। ऐसे में आपको जब इकोनॉमी नई सिरे से एकदम एडवांस लेवल की डे वन से अगर पढ़ाई जाती तो आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता था। तो मुझे लगा कि जो बच्चे ऐसे हैं जो इकोनॉमी को लेकर डर रखते हैं, क्यों ना उनका डर खत्म करने के लिए पहले हम बेसिक इकोनॉमी पर बात कर लें। और इसी के कारण 18 से 19 क्लासेस में मैंने बेसिक इकोनॉमी को डिस्कस किया। लेकिन आज से जो आपकी जर्नी चालू हो जा रही है उसमें हम ADVANCE ECONOMY डिस्कस करेंगे, अर्थात वह हम सिलेबस कंप्लीट करेंगे जो आपके एग्जाम का पार्ट है। तो यहां पर जितने भी टॉपिक हम देखने वाले हैं उसमें पूरे एक तरफ से सिलेबस को कवर करते हुए और एडवांस लेवल में अर्थात हम एग्जाम के अनुसार अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाएंगे। ऐसा नहीं है कि अब समझ में नहीं आएगा या फिर अब समझाने का प्रयास नहीं किया जाएगा। वह जो क्लास थी वो सिर्फ इसलिए थी ताकि आप इस विषय से थोड़ा सा जुड़ जाएं। जैसे क्या होता है कि आप कहीं पर ट्रेनिंग के लिए जब जाते हैं तो डे वन से ही आपको एडवांस ट्रेनिंग नहीं कराई जाती, धीरे-धीरे आपको उससे परिचित कराया जाता है, उसके अनुसार आपको ढाला जाता है और फिर आपको कहा जाता है कि भैया ये आपके अस्त्र शस्त्र हैं, ये आपके अधिकार हैं, ये आपके दायित्व हैं और उतर जाइए मैदान में। ठीक इसी तरह से हमने अभी तक जो क्लासेस ली थी उनका उद्देश्य ये था कि इस विषय से आपको जोड़ दिया जाए। अग-, अगर प्रश्न यह, ये भी आ सकता है कि सर हमने वो क्लास अगर नहीं की है तो क्या ये वाली क्लास समझ में आएगी? हाँ, समझ में आएगी। मेरे क्लास की यही खासियत होती है क्योंकि हम हमेशा समझ कर पढ़ने और पढ़ाने की जो शैली है उस पर भरोसा करते हैं। लेकिन अगर आपका डर है और आपको लगता है कि कहीं यह विषय हमको डरा रहा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा उस क्लास को भी देख लीजिएगा।
जब तक आप इस क्लास को पढ़ रहे हैं, जब तक आपको बिल्कुल आसान लगे तब तक इसी क्लास को कीजिए। जब थोड़ा सा लगे कि चलिए देखें तो सही सर ने वहां पर क्या बताया है, तो आप उस क्लास को भी कर सकते हैं। खैर, अब हम आ जाते हैं आज के टॉपिक पर और यहां से हम ADVANCE INDIAN ECONOMY का सेगमेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब जब हम इकोनॉमी का सेगमेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं तो हमारे सामने कई तरह के प्रश्न होंगे। जैसे पहला प्रश्न तो यही होगा कि आखिर क्या-क्या हमें पढ़ना है, सिलेबस क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको सिलेबस दिखाता हूं, उसी के साथ इस विषय का आपको इंपॉर्टेंस बता देता हूं और यह भी बता देता हूं कि किस तरह से अर्थात कौन-कौन से चैप्टर को कवर करते हुए हम आगे बढ़ने वाले हैं। चलिए सेशन को हम आगे बढ़ाएं, सेशन को आगे बढ़ाएं। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए। एक बार सेशन को सभी लोग लाइक और शेयर कर लीजिए। सभी लोग सेशन को एक बार लाइक और शेयर कर लें, ठीक है। तो देखिएगा, आ, मैं अभी थोड़ा सा 10 मिनट उन बच्चों का लूंगा जो पहले क्लास में आ चुके हैं, क्योंकि मैंने उनको पिछली क्लास में यह बताया था कि आखिर इससे कितने क्वेश्चन आते हैं। आज मैं उसी पर 10 मिनट बात करूंगा। तो जो पुराने बच्चे हैं वो थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है, ताकि जो लोग आज से जुड़े हैं कम से कम उनको भी हर चीज एकदम क्लियर हो। आप खुद समझिए, अगर आप नए स्टूडेंट हैं और आप किसी क्लास में आ गए हैं और टीचर आपसे कह रहा है कि भैया 10 मिनट दे दो ताकि जो नए बच्चे आ गए हैं उनका भी हम पूरी तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर कर दें, तो थोड़ा सा आपको सहयोग करना चाहिए। तो हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यहां पर देख लीजिए, लिखा हुआ है इकोनॉमी आसान है, बहुत आसान है, और जितना आसान इस स्माइली से लग रहा है ना, इससे भी ज्यादा आपको आसान ये विषय लगने वाला है। तो हम अपने डिस्कशन को पहले 10 मिनट के डिस्कशन को इन पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जो विषय है इसका महत्व क्या है, अर्थात इंपॉर्टेंस क्या है। फिर सिलेबस देख लेते हैं, थोड़ा सा रणनीति पर बात कर लेते हैं, और फिर अगर आपको बुक ना बताई जाए, आपको यह ना बताया जाए कि कैसे पढ़ना है, क्या-क्या आपको पढ़ना है, तो आपके कलेजों को ठंडक तो मिलेगी नहीं। तो कलेजों को ठंडक मिल जाए इसलिए थोड़ा सा हम इस पर भी बात कर लेंगे। तो देखिए, जो चीजें तेजी से आगे बढ़नी है उनको मैंने यहां पर लिख दिया है ताकि समय कम लगे। अगर हम इंपॉर्टेंस की बात करें तो इस यह जो हमारा विषय है जिसको हम Indian Economy कह रहे हैं, अगर प्रीलिम्स में देखें तो हर साल औसतन 18 से 19 प्रश्न यहां से पूछे जाते हैं। आपको पता है कि आपको UPSC CSE prelims crack करने के लिए कितने क्वेश्चन चाहिए, 50 से लेकर 55 क्वेश्चन। अर्थात निगेटिव मार्किंग के बाद अगर 50 से लेकर 55 क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं तो प्रीलिम्स आप क्रैक कर चुके हैं, मेंस का हिस्सा बन चुके हैं। अब देखिए 18 से 19 प्रश्न हर साल पूछे जा रहे हैं और कई वर्षों में तो प्रश्नों की संख्या 20 प्लस भी हो गई है। इसका मतलब है इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, तो प्रीलिम्स पास करने का एक बहुत बेहतर विकल्प बन सकता है, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा यह विषय बहुत आसान है और जितना आसान मैं कह रहा हूं इससे ज्यादा आसान आपको पढ़ने के बाद लगने वाला है। अब मुख्य परीक्षा में बात करें तो आपको पता है जीएस पेपर थर्ड में इकोनॉमी का सेगमेंट है और यहां पर औसतन अगर देखा जाए 130 से लेकर 150 नंबर के क्वेश्चन आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। इसका मतलब क्या पता चला कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए थोड़ा सा हमें समय देकर अच्छे से पढ़ना होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि सिलेबस पर, और जो सिलेबस मैं दिखा रहा हूं इसी को हम फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो हमारा जो पूरा ये सब्जेक्ट है ना, अभी मैं आपको बताऊंगा कि आखिर ये अर्थशास्त्र और अर्थव्यवस्था क्या होती है। तो इस पूरे विषय को जब हम पढ़ेंगे, या मैं आपसे कहूं कि अगर आपने इससे पहले कभी भी आप अर्थशास्त्र सुना होगा या फिर अर्थव्यवस्था जैसा टॉपिक सुना होगा, तो उसमें किसकी बात होती है? पैसे की बात होती है, मुद्रा की बात होती है। तो यहीं पर आप देख सकते हैं हमारा जो सिलेबस है यहीं से स्टार्ट होगा। हम सबसे पहले मुद्रा और बैंकिंग से आगे बढ़ेंगे। तो मुद्रा और बैंकिंग से आगे बढ़ते हुए हम ये देखेंगे कि मुद्रा क्या होती है, मुद्रा के प्रकार कितने होते हैं, है ना, मुद्रा की क्रय शक्ति क्षमता क्या होती है, फिर मुद्रा का बैंकिंग के साथ क्या संबंध है, फिर बैंकिंग का विकास भारत में कैसे हुआ, फिर हम देखेंगे कि ये वित्तीय बाजार क्या होता है, मुद्रा स्फीति और अर्थव्यवस्था में क्या संबंध होता है, इसको देखेंगे। फिर आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास को समझेंगे, राष्ट्रीय आय को देखेंगे, भारतीय कर प्रणाली अर्थात टैक्सेशन के सिस्टम को देखेंगे। हम अपने यहां पर बजट और राजकोषीय नीति पर बात करेंगे, हम फिर कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र पर बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि आखिर ये द्विपक्षीय व्यापार समझौते क्या होते हैं, भारत ने कितने देशों के साथ किस प्रकार का द्विपक्षीय व्यापार समझौता किया है। फिर हम देखेंगे ये भुगतान संतुलन क्या होता है और विदेशी निवेशों से इसका क्या संबंध होता है, कैसे प्रभावित होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं क्या हैं, कैसे अपने अर्थव्यवस्था किसी भी ग्लोबल इकोनॉमी को रेगुलेट करने में उनका क्या रोल है, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं वो भारतीय अर्थव्यवस्था को कैसे प्रभावित करती हैं, कौन-कौन से उनके नियम हैं, कानून हैं, उनको डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करेंगे गरीबी, बेरोजगारी और ग्रामीण विकास पर और शहरी विकास पर। फिर हम देखेंगे भारत में जनआंकी और जनगणना की बात करेंगे और फिर हम सतत विकास पर अपनी बात को कंप्लीट करते हुए ये सिलेबस का सेगमेंट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। I hope आप सिलेबस भी देख चुके हैं। तो जब सिलेबस आपने देख लिया, फिर अब आपके प्रश्न आ जाता है कि सर हमारी रणनीति क्या होगी। तो ये जो विषय है, जैसा कि मैं बार-बार कह रहा हूं, आसान है, बस इसको पढ़ने का तरीका वह अपना लीजिए जो मैं आपको बता रहा हूं। इस पूरे विषय में आपको कहीं नहीं जाना, आपको अपने घर में रहना है, अपने परिवार में रहना है। जो आपके घर और परिवार में हो रही है उनमें से बहुत सी चीजें आपको हो, आपके सामने हो जरूर रही हैं, लेकिन आप उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो जब मैं आपसे कहूं कि देखिए आपके परिवार की है इनकम है, यह परिवार के आपका खर्च है, इस तरह से आपका परिवार आगे बढ़ता है, इस तरह से आपके परिवार के सामने चुनौतियां आती हैं, इस तरह आपके परिवार में कुछ उत्पादन होगा, तो जैसे जैसे मैं बताऊं ऐसे वैसे बस सोचना चालू कर दीजिएगा और देखिएगा जो मैं कह रहा हूं वो सही है कि नहीं। अर्थात अगर आपने इस विषय को अपने से जोड़ लिया, अपने परिवार से जोड़ लिया, अपने गांव की अर्थव्यवस्था से जोड़ लिया, अर्थव्यवस्था भी बताऊंगा क्या होती है, बस ये समझ लीजिए गांव में जो भी आर्थिक क्रियाएं हो रही हैं, आर्थिक क्रियाएं का मतलब होता है जिनका मौद्रिक मूल्य हो। तो अगर आपने अपने घर, परिवार और गांव के आर्थिक मूल्य को समझ लिया, आर्थिक कार्यों को समझ लिया, तो समझ जाइए आपने पूरे देश को समझ लिया, क्योंकि आपका भी तो गांव क्या है, भारत का हिस्सा है, और भारत कहां बसता है, गांव में बसता है। तो आप यहां पर इस विषय को किताबों के माध्यम से नहीं बल्कि अपने जीवन के माध्यम से पढ़ने और समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहां पर जितनी भी चीजें होंगी, अर्थात जैसे बाजार काम कर रहा है, बाजार ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। अभी आपने सुना होगा कि भैया जो है कि फिलिस्तीन और जो है कि इजराइल के विवाद की वजह से शेयर मार्केट नीचे जा रहा है। आपने कुछ समय पहले अभी सुना होगा कि रूस रूस और यूक्रेन के विवाद के बीच कारण जो है कि हमारा शेयर बाजार ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। अभी दीपावली आ रही है तो आरबीआई कई तरह की घोषणाएं करेगा, बैंक कई तरह की नीतियां अपनाएंगी, सरकार कई तरह की घोषणाएं करेगी। तो अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा न्यूज़पेपर जो इकोनॉमी वाला, जो बिजनेस वाला न्यूज़पेपर है, उसको अच्छे से बस पढ़ना होगा और उसके लिए भी परेशान नहीं होना कि सर कौन सा लें, द हिंदू लें, इंडियन एक्सप्रेस लें, इंग्लिश वाला लें, हिंदी वाला लें, आप इन्हीं चीजों में ज्यादा पड़े रहते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से न्यूज़पेपर इकोनॉमी के लिए पढ़ना है। मैं एक दिन इसी पर क्लास रख लूंगा कि इकोनॉमी को हमें पेपर के माध्यम, चार पांच दिनों का पेपर हम ले लेंगे और मैं बता दूंगा कि देखिए पेपर से हमें इकोनॉमी की चीजें कैसे पढ़नी थी, तो वो मैं बता दूंगा, उसके लिए निश्चिंत रहिए। बस इस विषय में चिंतन करने की, सोचने समझने का प्रयास ज्यादा करना है। यहां पर लिखना कम है, दिमाग में जो है कि चीजों को जोड़ने का प्रयास ज्यादा करना है। तो किताब पर भले ही आपकी कॉपी पर पेज टेक्स्ट कम रह जाए, लेकिन दिमाग में चिंतन की प्रक्रिया एक बार शुरू हो जाएगी। जैसे कहा जाता है कि जो लोग है ना बिजनेसमैन होते हैं वो कहीं पर बैठे होते हैं, दिमाग में बिजनेस चलते रहता है। ठीक इसी तरह से अगर आप इस विषय को समझ जाएंगे तो इसके लिए किसी किताब, किसी मैगजीन, किसी पत्रिका की, किसी न्यूज़पेपर की जरूरत नहीं है। आप अपने चारों ओर के बाजार को देख के ही आप बता पाएंगे कि भविष्य में हमारा जो बाजार है, अर्थव्यवस्था है, वह किधर जा रही है। ठीक है, तो रणनीति क्या होगी मैं बताते चलूंगा डिटेल में। अब आ जाते हैं स्रोत पर। तो स्रोत में सबसे पहले आप क्लास नाइन से लेकर जो है कि इलेवन तक, क्लास नाइन, टेंथ और इलेवंथ की एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, है ना। इसके अलावा जो मैंने अभी बेसिक इकोनॉमी की क्लास करवाया था आप उसको पढ़ सकते हैं। और जब ये कर लें और फिर भी आपको लगे कि सर कोई तो किताब बता दीजिए, जब तक एक किताब नहीं हम आप बताएंगे तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, तो मैं आपसे कहूंगा कि महेश बर्णवाल जी की ncert आधारित इकोनॉमी की बुक आती है, महेश वर्णवाल जी की एनसीईआरटी आधारित जो है कि बुक आती है, आप उसको ले लीजिएगा। हालांकि आपके लिए बेहतर यह होगा कि उससे बेहतर नोट्स अगर आप चाहें तो क्लास के माध्यम से नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात क्लास में समय से आइए, नोट्स जैसे जैसे मैं बनाते चल रहा हूं, जो जो मैं बताते चल रहा हूं उसको नोट करते चलिए, सभी किताबों से बेहतर आपका नोट्स होगा। इस विषय के साथ सबसे बड़ी कठिनाई यही है कि कोई भी यहां पर परफेक्ट किताब आपको मिलती नहीं है, है ना। क्लास नोट्स ही होते हैं जिन या अपने नोट्स होते हैं जिनके माध्यम से इस विषय को आप टैकल करते हैं, आसान बना सकते हैं या कठिन बना सकते हैं। मेरा मानना यह है कि जिस तरह से मैं आपको एक एक चीजें एक्सप्लेन करते हुए आगे बढ़ते हुए चलूंगा, अगर आप उसको नोट करते चलते हैं तो ये विषय वास्तव में बहुत आसान है, आप देखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। और I hope ये बेसिक चीजें थी जो मैं पिछली क्लास में भी बता चुका था और उसमें जो है कि मैंने सिलेबस डिस्कस नहीं किया था, मैंने कहा था कि सिलेबस बाद में डिस्कस करूंगा। तो आप समझ पाए कि आखिर हम किस डायरेक्शन में बढ़ने वाले हैं। एक सेकंड दीजिए, है ना। तो यहां पर हमारा जो टॉपिक स्टार्ट होगा, हम कहां से स्टार्ट करने वाले हैं टॉपिक को, यहां से, है ना, मुद्रा और बैंकिंग से। क्या यह इंटरेस्टिंग टॉपिक है और क्या यह आपके सिलेबस का हिस्सा है और क्या यहां से प्रश्न आते रहे? तो आप कहेंगे कि तीनों चीजों का उत्तर क्या होगा, यस, यह जो है कि इंटरेस्टिंग भी है, आपके सिलेबस का भी हिस्सा है, यहां से क्वेश्चन भी आते रहे। तो सबसे पहले हम मुद्रा और बैंकिंग व्यवस्था को पढ़ेंगे, फिर भारतीय वित्तीय बाजार को पढ़ेंगे, फिर हम मुद्रास्फीति पर बात करेंगे, उसके बाद आर्थिक समृद्धि और विकास पर, फिर हम राष्ट्रीय आय, और इस तरह से करते हुए आगे बढ़ेंगे। अगर आपने बेसिक इकोनॉमी मेरे से पढ़ा होगा तो आपको मैंने यहां पर ये जितने टॉपिक लिखे हुए हैं इसके विषय में कोई खास जानकारी आपको नहीं दी थी। मैंने थोड़ा-थोड़ा सभी पर बात करके आपका इंटरेस्ट उत्पन्न किया होगा, लेकिन किसी चीज पर मैंने डिटेल में गहराई में बात नहीं की। आज से हम उस जर्नी को स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। क्या यहां तक कोई डाउट है? प्लीज प्लीज प्लीज, यहां तक सब क्लियर? एक बार सब लोग पॉजिटिव थंबनेल बना दें, बता दें, और कोई भी डाउट हो तुरंत पूछ लीजिएगा। एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए बच्चों, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए। मैं आपको बस एक ही चीज कह रहा हूं, है ना, बस, है ना, शरीर को रोक कर, क्योंकि शरीर को इसलिए रोकना है, आपका जो शरीर है ना वो मन के आगे इतना कमजोर हो चुका है। जैसी क्लास पढ़ रहे थे, बाहर से कोई आवाज आई, कोई पप से मैसेज आया, है ना, कुछ किसी की याद आ गई, तुरंत क्लास छोड़ के चल जाते हैं। और आप क्लास छोड़कर गए नहीं, ये विषय आप पर भारी पड़ा नहीं, बस क्लास में बने रहिएगा। फिर मैं आपको एक चैलेंज देता हूं कि आप कीजिएगा कि मुखर्जी नगर में, हाँ ना, राजेंद्र नगर में कहीं पर कोई भी स्टूडेंट कितनी भी महंगी कोचिंग में पढ़ता हो, आप उससे कहिएगा कि हमारे वाले गुरुजी हैं, फ्री में पढ़ाते हैं, पैसा नहीं लेते, देते हैं तब भी नहीं लेते, पता नहीं गुरुजी काहे को बर्बाद करने पर तुले हैं अपने आप को, तुमको थोड़ी बर्बाद करें, है ना, तो पता नहीं गुरुजी काहे जिद में पड़े हैं।
थोड़ा सा एक बार देख लो कि हमने ये टॉपिक जो सिलेबस है इकोनॉमी का, हमने ये टॉपिक कंप्लीट किया, कंप्लीट किया, समझ रहे हो? तो कहना कि कंप्लीट किया, ज्यादा नहीं देखना भैया इतना मोटा ही नोट्स बन पाया है, क्या ये नोट्स ठीक है, क्या मुझसे बात करके इस विषय पर देखो क्या मेरी समझ ठीक है। जब वो कहे कि प्रभु आप तो एक टीचर बन चुके हो, आप एक अध्यापक बन चुके हो, हमें आज तक इतनी चीजें समझ में नहीं आई, तो भरोसा कर लेना कि तुम सेलेक्ट हो सकते हो। मुझ पर गर्व मत करना, अपने आप पर गर्व करना, माता पिता पर गर्व करना, उनके आशीर्वाद पर गर्व करना कि भैया माता पिता के आशीर्वाद से आप सही डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं और उसमें छोटे से भाई का भी अपना एक योगदान है। ठीक है, ठीक है, चले ओके। सेशन को शेयर कर लो बच्चों, सेशन को शेयर कर लीजिए, सेशन को शेयर कर लीजिए। आइए तो हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए ये विषय हम स्टार्ट करने जा रहे हैं तो इसको हम बोलेंगे अर्थव्यवस्था। ये जो विषय है इसका नाम है अर्थव्यवस्था और इसके लिए शब्द, इंग्लिश शब्द होता है इकोनॉमी। वो क्या होता है? इकोनॉमी। ये जो शब्द है ना, ये अधूरा शब्द है। कभी भी आप ये नहीं देखेंगे कि इकोनॉमी, जैसे हमने आपको जो टाइटल दिखाया उसमें आपने क्या देखा, वहां पर लिखा था भारतीय अर्थव्यवस्था, वहां क्या लिखा था? भारतीय अर्थव्यवस्था, या फिर लिखा था Indian Economy. ठीक, तो अब ये थोड़ा सा समझ लीजिए कि आखिर इकोनॉमी और अर्थशास्त्र में क्या डिफरेंस है। मैं उतना नहीं बताऊंगा जितनी पिछली क्लास में बताया था, क्योंकि मैं मानकर चल रहा हूं कि हो सकते हैं कुछ नए लोग भी हों जो उस क्लास में ना आ पाए हों, तो उनके लिए फिर से मैं आपसे कहूंगा कि जो पुराने लोग हैं प्लीज मुझे पांच मिनट दे दीजिए, पांच मिनट से ज्यादा नहीं लूंगा, आपकी कसम। ठीक है, तो आइए थोड़ा सा यहां पर दो शब्दों को हम समझ लेते हैं, अर्थव्यवस्था और एक शब्द है अर्थशास्त्र। इसको इंग्लिश में बोलते हैं इकोनॉमिक्स। इसको क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक्स, है ना। ये क्या है और अर्थव्यवस्था क्या है? तो अर्थशास्त्र, जैसे इसमें एक शब्द है अर्थ, तो अर्थ का, का क्या अर्थ होता है? अर्थ को धन के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है, धन के संदर्भ में, या कई जगहों पर इसका प्रयोग मुद्रा के संदर्भ में किया जाता है। इसका मतलब है एक ऐसा शास्त्र का भी मतलब क्या होता है? विषय, डिसिप्लिन। जैसे आप कहते हैं राजनीति शास्त्र है, है ना, आप कहते हैं साइंस है, एक डिसिप्लिन है, भूगोल है, है ना, जो कि समाज शास्त्र है, पॉलिटिकल साइंस, जितने भी विषय हैं वह क्या है? शास्त्र के रूप में आते हैं। तो यह एक ऐसा विषय है जो किसकी बात करता है? धन की बात करता है या फिर मुद्रा की बात करता है। दूसरे शब्द में कहें तो यह वह विषय है वह विषय जो यह बताता है कि हम, हमें धन का या फिर मुद्रा का प्रयोग हमें कैसे करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। अब प्रश्न आएगा कैसे करना चाहिए का क्या अर्थ है। अब देखिए, कोई भी जो देश होता है, क्या सभी देशों के पास संसाधन एक समान है? क्या सभी देशों के लोगों की बौद्धिक क्षमता एक है? क्या सभी देशों के पास जो है कि तकनीकी एक समान है? क्या सभी लोगों के पास जो है कि जो भी संसाधन है, चाहे वह जैविक संसाधन हो या अजैविक संसाधन है, एक समान है? नहीं ना। लेकिन प्रत्येक देश के व्यक्ति की इच्छाएं क्या हैं? असीमित हैं। प्रत्येक देश के व्यक्ति की इच्छाएं क्या असीमित है? जैसे आपकी भी इच्छाएं असीमित हो सकती हैं, है ना, आपके साथ पढ़ने वाले सभी लोगों की इच्छाएं क्या असीमित है। अब चैलेंज ये है कि कोई देश अपने लोगों की असीमित इच्छाओं को, है ना, असीमित इच्छाओं की पूर्ति कैसे करे। तो अब देखिए क्या है, हर देश के पास संसाधन है और संसाधन जो होते हैं ना वो हमेशा क्या होते हैं, जब आपकी इच्छाएं असीमित हो जाती हैं तो संसाधन क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। गांधी जी को सुनिए, गांधी जी क्या करते हैं कि पृथ्वी की जितनी भी संसाधन है वह हमारी आवश्यकता की पूर्ति के लिए तो क्या है, पर्याप्त है, लेकिन अगर हमारी इच्छाएं असीमित हैं तो कभी भी पूरी नहीं हो सकती। तो ऐसे में यह जो विषय है यह बताता है कि आखिर आप कम संसाधनों में कम संसाधनों में लोगों की असीमित इच्छाओं की कैसे पूर्ति कर सकते हैं। अर्थात असीमित इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए हमें धन का प्रयोग किस रूप में करना चाहिए, यही बताता है इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स क्या है, एक प्रकार का डिसिप्लिन है, एक तरह का सिद्धांत सिद्धांत है, एक प्रकार का यह नियम है। यह बताता है कि धन का प्रयोग हमें कैसे करना चाहिए। जैसे मैं आपको यहां पर बता रहा हूं कि UPSC की तैयारी कैसे करना चाहिए, सभी के लिए मैं एक ही चीज बता रहा हूं, लेकिन क्या सभी के अंदर गहराई में वह एक समान उतर रहा होगा? क्या सभी की रगों में इकोनॉमी एक समान दौड़ेगा? क्या सभी लोग इकोनॉमी को लेकर उनकी जो जिज्ञासा है क्या एक समान होगी? क्या इकोनॉमी के इंपॉर्टेंस को सभी लोग एक समान समझ रहे होंगे? तो आपका उत्तर है नहीं। ठीक इसी तरह से यह जो अर्थशास्त्र है एक विषय है जिसमें कई सिद्धांत हैं जो ये बताते हैं कि भैया कम संसाधनों में हम कैसे अपने लोगों की असीमित इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। अब ये जो सिद्धांत है इसका क्या होगा, व्यवहारिक रूप होगा, है ना। हर देश में क्या होगा, इसका व्यवहारिक प्रयोग होगा, और जब व्यवहारिक प्रयोग होगा तो हर देश में अलग-अलग उसका परिणाम आएगा। जैसे मैंने कहा मैं इकोनॉमी पढ़ा रहा हूं, लेकिन क्या सभी के समझ में एक जैसे आएगा? तो आप कहेंगे कि नहीं। तो मैं जो बात कर रहा हूं, मेरा मानना है कि विषय आसान है, यह सैद्धांतिक पक्ष हुआ, कितना किसको समझ में आ रहा है यह उसका व्यवहारिक पक्ष हुआ। ठीक इसी तरह से जब हम ये कहते हैं कि इकोनॉमी, जो इकोनॉमिक्स के, जब हम क्या कहते हैं इकोनॉमिक्स के सिद्धांतों का, सिद्धांतों का प्रयोग प्रयोग है ना, या उसका व्यवहारिक स्वरूप, उसका व्यवहारिक स्वरूप किसी देश में, किसी देश में किस प्रकार, किस प्रकार नजर आता है, नजर आता है, वही क्या होती है, उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती है, उस देश की अर्थव्यवस्था कहलाती है। और इसी के कारण अर्थव्यवस्था के साथ हमेशा क्या जुड़ेगा, कोई भौगोलिक नाम जुड़ेगा, कोई भौगोलिक नाम जुड़ेगा। भौगोलिक नाम का मतलब है कि जैसे भारत जुड़ेगा, जैसे अमेरिका जुड़ेगा, अपने पड़ोस में जितने देश हैं उसका नाम ले लीजिए। ठीक इसी तरह से भौगोलिक छोटे क्षेत्र भी हो सकते हैं, जैसे हम प्रांत की बात करें, जैसे यूपी है, जैसे बिहार है, जैसे राजस्थान है, कुछ भी ले लीजिए। तो ये क्या हुआ, एक भौगोलिक क्षेत्र में इकोनॉमिक्स का सिद्धांत किस रूप में नजर आ रहा है, अर्थात इकोनॉमिक्स का जो व्यवहारिक रूप है उसी को हम क्या बोलते हैं, अर्थव्यवस्था। तो जब हम व्यवहारिक पक्ष की बात कर रहे हैं तो स्वाभाविक व्यवहारिक पक्ष किसी देश का होगा, प्रत्येक देश का व्यवहारिक पक्ष क्या होगा, अलग अलग होगा। तो इसीलिए हमें यहां पर नाम जोड़ना पड़ता है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हम जो पढ़ने जा रहे हैं वह है Indian Economy. इसको फिर से आसान शब्दों में समझिए। हमने कहा कि सभी लोग क्या करते हैं, अपनी असीमित इच्छाओं को अपने उपलब्ध संसाधनों के माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं। इसको मैं समझा रहा हूं। जैसे अभी सबके पास क्या एक समान संसाधन है? नहीं ना, लेकिन आप सबकी असीमित इच्छाएं हैं। कुछ लोगों की असीमित इच्छाएं क्या है, दीपावली आ रहा है कपड़ा खरीद लें, दीपावली आ रहा है नया फोन ले लें, दीपावली आ रहा है घर में सामान ले लें। और कुछ लोगों की असीमित इच्छाएं किस रूप में होगी, भैया दिवाली आ रहा है मम्मी पापा के लिए कपड़ा खरीद लेते, मम्मी पापा के लिए कुछ कर देते। तो सभी लोग क्या कर रहे हैं, अपने पास उपलब्ध संसाधन का प्रयोग अलग अलग तरीके से करेंगे, तो सबका जो परिणाम होगा वह क्या होगा, अलग अलग होगा। सोनू मोनू चिंटू पिंटू सबका क्या होगा, अपनी वह अपने पैसे का अपने तरीके से प्रयोग कर रहे हैं, तो उसका जो आउटपुट होगा वह अलग अलग नजर आएगा। ठीक इसी तरह से अर्थशास्त्र एक डिसिप्लिन है जो यह बताता है कि हमें अपने कम संसाधनों से हम कैसे बेहतर संसाधन, जो अपने कम संसाधनों से अपने देश के लोगों के जीवन स्तर को कैसे बेहतर कर सकते हैं। अब कितना बेहतर हो पाया, कितना बेहतर कर पाए देश, यही क्या है, उसकी अर्थव्यवस्था है। जैसे हमारे पास कुछ संसाधन है तो हमारा देश क्या कर रहा है, अपने सीमित संसाधनों के माध्यम से भारत के लोगों का जीवन स्तर विकसित कर रहा है। पाकिस्तान कुछ कर रहा है, म्यांमार कुछ कर रहा है, बांग्लादेश कुछ कर रहा है, है ना। सभी देश, अब ये सिद्धांत सबके लिए एक ही है। इकोनॉमिक्स में जितने भी नियम है सभी देशों के लिए एक ही है, लेकिन उनका व्यवहारिक पक्ष क्या है, अलग अलग है। तो इसी के कारण हम यहां पर जो बात करेंगे वह भारतीय अर्थव्यवस्था की करेंगे। जब हमें बात किसी दूसरे देश की करनी होगी तो वहां पर हम जब डिस्कशन करेंगे तो इकोनॉमिक्स सभी देशों के लिए एक है, लेकिन उसका व्यवहारिक पक्ष अर्थात इकोनॉमी क्या होगा, अलग अलग होगा। तो Indian Economy अलग हो जाएगी क्योंकि इकोनॉमिक्स के सिद्धांतों को इंडिया ने अलग रूप में अपनाया, है ना, बांग्लादेश ने अलग रूप में उसको एग्जीक्यूट कर पाया। क्यों? क्योंकि भैया सोच अलग है, कार्य करने का तरीका अलग है, संसाधनों की उपलब्धता अलग है, बाजार की मांग अलग है, लोगों की मांग अलग है। क्या हम इस बात को भी समझ पाए? अब आते हैं हम अपने पहले टॉपिक पर, और हमारा जो पहला टॉपिक है, एक सेकेंड, चलिए ये सब है ना। तो हमने कहा कि हमने ये समझ लिया कि आखिर यह अर्थव्यवस्था क्या होती है, और हमने ये भी देखा कि जब हम अर्थव्यवस्था शब्द लिखेंगे तो इसके साथ हमें यह बताना होगा हम किस अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं। तो हम बात कर रहे हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की। अब हम भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करें या विश्व के किसी भी अर्थव्यवस्था की बात करें, विश्व के किसी भी अर्थव्यवस्था, किसी भी अर्थव्यवस्था का मतलब वह यूरोप का देश हो सकता है, वह अमेरिका का देश हो सकता है, अमेरिका महाद्वीप का देश हो सकता है, अफ्रीका का हो सकता है, एशिया का हो सकता है। तो अगर हम विश्व के किसी भी देश की बात करें या भारत की बात करें तो यहां पर एक अर्थव्यवस्थाएं क्या कर रही होंगे, अपने लोगों के, यह अपने लोगों का जीवन स्तर, जीवन स्तर बेहतर करने का प्रयास कर रही होंगे, या फिर यह अर्थव्यवस्थाएं क्या कर रही होंगे, यह किसी न किसी चीज का उत्पादन कर रही होंगे। चाहे देखिए भारत क्या करता है, कृषि उत्पाद का उत्पादन करता है, उद्योगों का कुछ सामान बनाता है, बहुत सी सेवाएं भी विश्व को देता है। ठीक इसी तरह से बांग्लादेश भी कुछ बनाता है, है ना, कृषि के रूप में कुछ उत्पादन करता है, कुछ वो भी सेवाएं देता है। तो प्रत्येक देश में क्या होता है, तीन कार्य होते हैं, उत्पादन होता है, है ना, वितरण होता है और उपभोग होता है। और इस पूरी प्रक्रिया में बार बार जो शब्द आएगा वह क्या होगा, वह होगी मुद्रा का प्रसार होता है। यहां पर मुद्रा का हमें चलन देखने को मिलता है या मुद्रा की भूमिका हमें देखने को मिलती है। आपने एक लाइन सुना होगा, है ना, रहीम दास जी की लाइन है कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून। सुना है? यहां पर सून का मतलब क्या है कि अगर आपके पास पानी नहीं है तो आटे से आप रोटी नहीं बना सकते। व्यक्ति के संदर्भ में अगर व्यक्ति के पास विनम्रता नहीं है तो व्यक्ति जीवन में कुछ नहीं कर सकता। अब इसको अलग कर दिया गया है। अब इसको क्या कहा जाता है कि रहीमन पैसा राखिए बिन पैसा सब सून, अर्थात वर्तमान समय में पैसा मुद्रा ही सबसे बड़ी चीज है। जैसे आप जो भी उत्पादन करेंगे, मान लेते हैं आप मालिक हैं तो आप उत्पादन करके क्या करेंगे, पैसा प्राप्त करेंगे। मान लेते हैं कि मैं आपके यहां पर मजदूर हूं तो मैं आपके यहां पर काम करके क्या प्राप्त करूंगा, पैसा। ठीक, उत्पादन पर आप करेंगे तो आप चाहे कृषि कार्य करें, चाहे आप उद्योग लगाएं या फिर आप कोई सेवा दें, हर तरीके से आपको क्या चाहिए, पैसा चाहिए। क्योंकि क्या कह गए रहीमदास जी कि भैया, रहीमदास जी तो कह के गए कि पानी रखिएगा, लेकिन हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट हो गया, पानी आप खरीद सकते हो अगर आपके पास पैसा है। इसीलिए कुछ लोग कहते हैं कि रहीमन पैसा राखिए बिन पैसा सब सुन। आपने एक लाइन और सुना होगा, है ना, पैसा खुदा तो नहीं है पर खुदा की कसम खुदा से कम भी नहीं है। अर्थात जो भी अर्थव्यवस्थाएं है ये सब लोग क्या कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, पैसा पैसा की बात कर रहे हैं। तो अर्थव्यवस्था में हम किस चीज की बात करेंगे, पैसा पैसा। तो जो सॉन्ग आया था ना कि पैसा पैसा करती है, वो दरअसल करती नहीं है, पैसा पैसा करते हैं। तो वहां पर जेंडर न्यूट्रल होना चाहिए था, लेकिन महिलाओं को बदनाम करने के लिए पैसा पैसा उनके साथ जोड़ दिया गया। हालांकि पैसा का प्रयोग व्यक्ति भी कर रहा है, व्यक्ति भी बिना फ्री में कोई काम नहीं कर रहा है। अब देखिए, उत्पादन में आप क्या करते हैं, पैसा प्राप्त करते हैं। फिर भैया उस उत्पादित सामान का कोई ना कोई तो वितरण करेगा कि नहीं करेगा, है ना। अब वितरण करेगा, कोई ठेले से ले जाएगा, कोई बैलगाड़ी से ले जाएगा, कोई ट्रैक्टर से ले जाएगा, कोई किसी चीज से, कोई दुकान में रखेगा, कोई मंडी में रखेगा, तो डिस्ट्रीब्यूशन होगा। इनको भी क्या चाहिए, पैसा। और देखो जो उपभोग करेगा वो जो भी सामान खरीदेगा उसके लिए भी क्या होना चाहिए, पैसा। इसका मतलब है कि हमारा जो टॉपिक है वह है मुद्रा। तो अब हमारी जर्नी यहीं से आगे बढ़ेगी। तो क्या हम अर्थव्यवस्था में मुद्रा के रूप को, मुद्रा के योगदान को समझ पा रहे हैं? आप जैसे अभी जीवन में क्या करना चाहते हैं, आप अपने आप को सक्षम बनाना चाहते हैं, आप अपनी उत्पादकता को बढ़ाना चाहते हैं। अरे भैया कौन सी उत्पादकता? आप ऐसी उत्पादकता चाहते हैं कि पैसा ही पैसा आए। पैसा ही पैसा कैसे आएगा? जब आप सेलेक्ट हो जाओगे, आपके पास अच्छी जॉब होगी तो पैसा ही पैसा आएगा। तो दरअसल आप भी क्या करेंगे, अपनी अर्थव्यवस्था में योगदान देंगे। अभी किसी ने कहा था कि आज के युवाओं को यह रील्स की दुनिया छोड़ देनी चाहिए, उनको क्या करना चाहिए, कम से कम चौदह चौदह घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, सॉरी <laughs> काम करना चाहिए। अब हाँ, और आपके लिए पढ़ाई ही क्या है, सबसे बड़ा काम है, तो आपको चौदह घंटे पढ़ाई करनी चाहिए, ठीक बात है, मैं इस पर सहमत हूं। अब देखिए कि युवाओं से क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि भैया जितना ज्यादा आप मेहनत करोगे, आप क्या करोगे, उतना ही मुद्रा, उतना ही उत्पादन करोगे, उतनी ही अधिक मुद्रा आएगी और उतनी ही तेजी से अर्थव्यवस्था हमारी क्या बढ़ेगी, आगे बढ़ेगी। अब आप कल्पना करिए, भारत के 140 करोड़ लोग कुछ ना कुछ चीजों का उत्पादन करें तो सबके पास क्या आएगा, मुद्रा ज्यादा आएगी, और मुद्रा जब ज्यादा आएगी तो अर्थव्यवस्था क्या होगी, बड़ी होगी।
आज आप बड़ी अर्थव्यवस्था किसको कहते हैं? आप कहते हैं कि सर यूएसए की अर्थव्यवस्था बड़ी है, है ना, लगभग 18 ट्रिलियन डॉलर की है। फिर कहते हैं कि सर चाइना की जो अर्थव्यवस्था है ना, चाइना की अर्थव्यवस्था ये भी बड़ी है, लगभग 14 ट्रिलियन डॉलर। और आप कहते हैं कि सर हमारी जो अर्थव्यवस्था है अभी 4 ट्रिलियन डॉलर से थोड़ी सी कम है, लेकिन बढ़ रही है। अब समझिए कि यह अर्थव्यवस्था में क्या हो रहा है, हम क्या देखते होंगे? यही तो देखते होंगे कि हमारे देश के लोगों ने एक वर्ष में या पूरे वर्ष भर में कितनी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन किया, जीडीपी। आगे मैं मैं वहां पर बता चुका हूं, यहां पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। कुल मिलाकर अर्थव्यवस्थाएं बड़ी और छोटी कैसे होती हैं? उत्पादन से। उत्पादन से क्यों? क्योंकि उत्पादन का क्या है, हर उत्पादन का एक मौद्रिक मूल्य है, अर्थात वह जब भी कोई चीज आप उत्पादित कर रहे हैं तो आप उसको बेचेंगे तो आपको पैसा ही पैसा मिलेगा। तो इसका मतलब है कि हम जब इन अर्थव्यवस्थाओं की बात कर रहे हैं, अपने अर्थ देश की अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं, चाहे जर्मनी की बात कर लीजिए, चाहे आप जापान की बात कर लीजिए, चाहे आप यूके की, जितनी भी अर्थव्यवस्थाएं सब में मुद्रा का खेल है। तो इसीलिए हमारी जो जर्नी है वो मुद्रा से स्टार्ट होगी। क्या यहां तक बात क्लियर? सब लोग बताइए, ठीक है, यहां तक क्लियर? चलो अब हम बात करने जा रहे हैं मुद्रा से। सब लोग बता दीजिए एकदम क्लियर ना? एकदम क्लियर हो जाना चाहिए पानी की तरह। लेकिन ध्यान देना, पानी की तरह ऐसा ना हो कि निकल जाए, पानी पिया और जो है कि कुछ समय बाद पानी बाहर। पानी की तरह क्लियर होने का मतलब यह है कि आपके खून में इकोनॉमी दौड़ने लग जाए एकदम। अब दिमाग से आपको क्या बन जाना है, बनिया बन जाना है, है ना, कि बिल्कुल सब कुछ इकोनॉमी के हिसाब से सोचेंगे। अब देखना आपके घर में कुछ दिन में क्रांति आने वाली है। जब मैं कहूंगा कि पिताजी का आपका यह कार्य है ना, इस अर्थव्यवस्था का इस चिन्ह को दर्शाता है, आपके पिताजी पूंजीवादी हैं, है ना, आपकी जो माताजी हैं उनका शोषण हो रहा है, आपका जो है कि शोषण हो रहा है, आप दूसरों का शोषण करने वाले हो, तो देखना क्रांति आने वाली। ठीक है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े। बहुत कम लोग हो बच्चा, क्या हो गया, सब ठीक तो है? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हमें भी पता है कि सभी लोगों को है ना IAS की तैयारी सीरियस नहीं करनी है। कई बार हमसे पूछते थे लोग, सर आपको क्या लगता है कि कितने लाख लोग होंगे IAS तैयार? मैं शुरू से ही पता नहीं मेरे मन से एक ही निकलता है, होंगे वो अस्सी नब्बे हजार। कहना बस, कह सर उतने तो कोचिंग में है। तो हमने कहा कोचिंग में है तो, तो आपको क्या लगता है कोचिंग वाले सब IAS बनने आए हैं? जाके आप पूछ लीजिए, है ना, आप देख लीजिए बच्चों को, उनका फोन चेक कर लीजिए, पता चल जाएगा। मुखर्जी नगर में बच्चे रहते हैं, है ना। एक दिन क्या हुआ, है ना, हो सकता है वो लोग लाइव देख भी रहे हो तो मुझे माफ कर देना, नाम किसी का नहीं लेता मैं। ऐसे मैं जा रहा था, है ना, पार्क में टहल रहा था, तो दो, है ना, भैया लोग थे, भैया लोग भी थे, दीदी लोग भी थे, टकरा गए हमसे, है ना, और हम ऐसे जो है कि गर्दन नीचे करके चल रहे, कह ठीक से चलो, मैंने ठीक है भैया। फिर हम जब आगे निकल गए, देख हमने सोचा कि हम अंधेरे में आ गए हैं, हम भाग सकते हैं, लोग दौड़ाएंगे नहीं, तो हम पूछे भैया UPSC की तैयारी करते हैं क्या? तो कहना देख के नहीं लग रहा है, बातों से नहीं लग रहा है। हमने हाँ भैया लग तो रहा है, तो हम भाग आए, है ना। तो ऐसे भी होता है भैया, क्या करेंगे। फिर बाद में हालांकि पता चला कि सर हम Result Mitra से जुड़े हैं, हमने कहा धन्यवाद। ठीक है, आइए तो हम मुद्रा से अपनी जर्नी को स्टार्ट करने जा रहे हैं। नोट्स बनाना चालू कीजिए। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि मुद्रा, मुद्रा इसको इंग्लिश में हम दो शब्दों से पुकारेंगे, या तो हम मनी कहेंगे या फिर हम इसको करेंसी कहेंगे। आप दोनों ही शब्दों को लेकर चलिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। मनी कह लीजिए, करेंसी कह लीजिए, बात एक ही है, है ना। समझिए आखिर मुद्रा क्या है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि मुद्रा क्या होती है, ठीक। फिर हम देखते हैं कि मुद्रा कितने प्रकार की होती है। फिर हम देखते हैं कि यह मुद्रा का प्रसार कैसे होता है, प्रसार कैसे होता है और प्रसार कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए। और फिर ये देखेंगे कि आखिर इस मुद्रा को नियंत्रित कैसे किया जाता है, नियंत्रित कैसे किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए होने वाला है, ठीक है। आइए, तो सबसे पहले मुद्रा क्या है इस पर हम बात कर लेते हैं। तो मुद्रा से तात्पर्य नोट कीजिएगा, मुद्रा वह वस्तु, वह वस्तु जो किसी अन्य, किसी अन्य वस्तु या सेवा को, वस्तु या सेवा या किसी भी प्रकार के सामान को खरीदने की क्षमता रखती है, खरीदने की क्षमता रखती है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको मुद्रा कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि आपके पास कोई वस्तु है और इस वस्तु को लेकर आप यहां पर आए और यह कोई बाजार है, आपने इस वस्तु को दिया और इससे आपने कोई चीज प्राप्त कर ली, तो आप क्या कहेंगे, वह मुद्रा है। दूसरे शब्दों में तो प्रत्येक, है ना, वह किसी प्रकार की, किसी भी प्रकार की, हाँ, किसी भी प्रकार की ऐसी संपत्ति, ऐसी संपत्ति या फिर धन का रूप, धन का रूप जिसके माध्यम से आप, है ना, अन्य वस्तुएं खरीद पाएं, अन्य वस्तुएं खरीद पाएं, वही क्या कहलाएगी? मुद्रा कहलाएगी। अर्थात कोई भी चीज है जिसको जिसको लेकर आप बाजार में जाएं और बाजार से कुछ चीजों को खरीद कर ले आएं, वही क्या कहलाएगी? मुद्रा। अर्थात किसी भी वस्तु में या गिदी किसी, एक ध्यान दीजिएगा, ये थोड़ा सा राइटिंग समझ में आ रही है ना जो लोग नए हैं, तो अगर किसी भी वस्तु की, है ना, क्रय शक्ति क्षमता है, किसी भी वस्तु में अगर क्रय शक्ति क्षमता, और इसको आसान कर दीजिएगा, खरीदने की क्षमता है, अगर खरीदने की क्षमता है तो हम उसी चीज को कहेंगे कि वह मुद्रा है। अब मुद्रा को आप एग्जाम्पल से समझिए, जैसे कि आप देखते हैं कि आपके पास एक सिक्का है, आपके पास नोट है, आप उसको लेकर बाजार में जाते हैं, आप क्या करते हैं, आप उसको वस्तु ही तो देते हैं, वो कागज का टुकड़ा एक वस्तु है, वो सिक्का क्या है, एक टुकड़ा है, और आपने जब उसको दिया तो वह आपको बदले में कोई चीज देता है। तो अगर आपके पास कोई भी ऐसी वस्तु है, चाहे वह कागज का हो, चाहे वह धातु का हो, चाहे वह किसी भी चीज का हो, सोना चांदी किसी भी रूप में कोई वस्तु हो, है ना, उससे अगर आप चीजों को खरीद सकते हैं तो उसको कहेंगे वह मुद्रा है। ठीक है, तो मुद्रा का अर्थ क्या हुआ, हमने ये समझा कि वह प्रत्येक वस्तु जो किसी दूसरे वस्तु को खरीदने की क्षमता रखती है, हम उसको कहेंगे कि वह हमारे लिए क्या है, मुद्रा है। अब ये मुद्रा जो है ये प्रचलन में कैसे आई होगी? सबसे पहले तो मुद्रा बनी नहीं होगी। जैसे क्या हम आज जो आधुनिक मुद्राएं देखते हैं, जैसे हमारे हाथ में गांधी जी का नोट है, क्या हमेशा ऐसा ही नोट रहा होगा? नहीं। आपने सुना होगा कि पहले भैया सिक्के चलते थे, आप लोगों ने तो नहीं देखे, हमने बहुत अच्छे तरीके से, हमको याद है, हमने चौवन्नी और अठन्नी पहले आती थी, तो चौवन्नी और अठन्नी से हमने अपनी खूब मुरादें पूरी की हैं, बहुत से वस्तुओं को खरीदा। घर वाले मम्मी पापा तो ले नहीं जाते थे, उनको शर्म आती थी, वो ला के रखते रहते थे, और हम हमें पता था कि वो मुद्रा है। क्यों मुद्रा है? क्योंकि हम उसको जब लेकर जाते थे तो हम उससे संतरे वाली टॉफी खरीद लेते थे। छोटे थे तो बचपन में इमली भी आती थी, और पता है पहले अठन्नी के चार गोलगप्पे आते थे, एक रुपए के आठ गोलगप्पे आते थे। हम उस दौर के हैं, तो वहां पर हमें क्या पता चलता था कि भैया ये अठन्नी चौवन्नी जो कुछ भी है इसको लेकर जाइए, और लेकर जाएंगे तो हम किसी दूसरी वस्तु को खरीद सकते हैं। तो स्कूल के पास जितनी चीजें मिलती थी मैं खरीद लेता था, मेरे लिए वो क्या हुआ, मुद्रा हुआ। तो क्या आपके लिए किसी भी देश में ये जो मुद्रा का वर्तमान स्वरूप हमें देखने को मिलता है ये रहा होगा? नहीं रहा होगा।
सबसे पहले क्या हुआ होगा, एक प्रथा चली होगी वस्तु विनिमय प्रणाली। वस्तु विनिमय प्रणाली, इसको इंग्लिश में बोलते हैं बार्टर सिस्टम। इसको क्या बोलते हैं? Barter system. बार्टर सिस्टम में क्या होता है कि आप क्या करें, एक वस्तु को लेकर आए, है ना, और उस वस्तु को सामने वाले को दें और उससे दूसरी वस्तु प्राप्त कर लें, दूसरी वस्तु प्राप्त कर लें। जैसे आपके पास क्या था, आप गेहूं लेकर आए और सामने वाले के पास दाल था, तो आपने गेहूं दे दिया, इसने आपको दाल दे दिया। ये क्या हुआ, यहां पर एक चीज ने दूसरी चीज को खरीदा। तो इस तरह से पहले मुद्रा के रूप में क्या करते थे, हम अपने उत्पादन का डायरेक्ट प्रयोग करते थे। तो पहले क्या होता था, बाजार लगा और बाजार में सभी लोग अपना अपना सामान लेकर आए। मैं गेहूं लेकर आया, कोई चावल लेकर आया, कोई दाल लेकर आया, कोई कुछ लेकर आया, कोई कुछ लेकर आया, और हमने कहा कि भैया हमारे पास है। अब देखो मैं कैसे करूंगा कि सभी लोग बैठे हुए हैं, है ना, तो मैं किसी के पास जाऊंगा, गुड़ वाले के पास, मुझे गुड़ चाहिए। मैं कहूंगा भाई गुड़ चाहिए, वो पूछेगा आपके पास क्या है, मैंने कहा मेरे पास गेहूं है। उसने कहा नहीं हमने गेहूं किसी से ले लिया। मैं दूसरे जो है कि गुड़ वाले के पास जाऊंगा, मैं कहूंगा कि भैया गुड़ चाहिए, वो कहेगा गेहूं क्या है आपके पास, मैं कहूंगा गेहूं, क्या लाओ आप एक किलो गेहूं दे दो, एक किलो हमसे गुड़ ले जाओ। मतलब ये एक्सचेंज होगा। अब ये जरूरी नहीं कि बराबर बराबर हो, इक्वल हो, कि जितना मैं दूं सामने वाला भी उतना दो, क्योंकि देखो आ, जो गेहूं है वो आसानी से उत्पन्न हो जाएगा, लेकिन गुड़ आसानी से नहीं बनेगा। अगर वजन की बात की जाए तो मान लो क्या एक केजी घी और एक केजी गेहूं का मूल्य बराबर होगा? नहीं ना। तो पहले हमारे यहां पर या किसी भी समाज में सबसे पहले वस्तु विनिमय प्रणाली आई होगी, और वस्तु विनिमय प्रणाली में वस्तु ही क्या रही होगी, मुद्रा रही होगी। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में जो मुद्रा का रूप रहा होगा वह क्या रहा होगा, खुद वस्तु रही होगी। क्या यह बात क्लियर हो गई यहां तक? क्या यह बात क्लियर हो गई? तो हम लोगों ने सबसे पहले बार्टर सिस्टम अपनाया, जिसमें वस्तुओं के माध्यम से वस्तुओं को खरीदने और बेचने का काम किया। तो इसमें, इस बार्टर सिस्टम में क्या होता था, वस्तु ही मुद्रा के रूप में प्रयोग की जाती थी। लेकिन आगे चलकर, आगे चलकर सबसे पहले तो बार्टर सिस्टम, लेकिन आगे चलकर हमने एक पण्य मुद्रा, पण्य मुद्रा का विकास किया। इसको इंग्लिश में बोलते हैं कमोडिटी, कमोडिटी है ना, मनी या करेंसी, कमोडिटी मनी या करेंसी, ठीक है। पण्य का मतलब क्या है कि हमने कहा कि भाई ये जो बार्टर सिस्टम है ना, इसमें बड़ी दिक्कत हो रही है, है ना। मैं गेहूं उपजाता हूं, अब मैं गेहूं को बार बार अलग अलग जगहों पर ले जा रहा हूं और मेरे जैसे बहुत से लोग गेहूं उपजा रहे हैं, क्योंकि गेहूं उपजाना आसान है। तो मैं कोई सामान खरीदना चाहता हूं तो आसानी से सामान खरीद नहीं पा रहा हूं, है ना। तो यहां पर यह डिसाइड हुआ कि भाई ऐसा करो कि वस्तुओं को लेकर हम कहां घूमेंगे, ऐसे में जरूरत है कि हम क्या करें, कुछ वस्तुओं को मुद्रा मान लें।
कुछ वस्तुओं को हम क्या करें, वस्तुओं को मुद्रा के रूप में स्वीकार कर लें, मुद्रा के रूप में स्वीकार कर लें। अब वस्तुओं में क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। हमने कहा मान लो कि हम क्या करेंगे, सोना लेकर आएंगे, ठीक है। हम क्या करें कि सोना है या फिर चांदी है, सोना है या चांदी है, तो हमने कहा कि भैया हम ऐसा करते हैं, हम सोना चांदी की खरीद बिक्री करते हैं, या फिर हमारे पास गाय है, हमारे पास घोड़ा है, तो हम क्या करें, गाय और घोड़े के माध्यम से भी व्यापार कर लें। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मान लो मेरे पास गाय है तो मैं गाय को लेकर जाऊंगा बाजार में और कहूंगा कि भाई मेरे पास मुद्रा के रूप में यह गाय है, अगर किसी को गाय चाहिए तो मुझे क्या करो, इतना सोना दे दो, इतना चांदी दे दो, या फिर मुझे से आप क्या करो, एक गाय मेरे पास ज्यादा है, गाय ले लो और मुझे क्या करो, घोड़ा दे दो। तो धीरे धीरे ये जो वस्तु विनिमय प्रणाली है उसको हमने थोड़ा सा संगठित करने का प्रयास किया और ये कहा कि हम कुछ चीजों पर सहमति बनाते हैं कि हम किसके माध्यम से व्यापार करेंगे। तो आप देखेंगे तो कई जगहों पर पहले क्या होता था, जनसंख्या कम थी तो सोने की आपूर्ति सभी जगहों पर थोड़ी बहुत मात्रा में हो जाती थी, कम और ज्यादा, किसी के पास बहुत ज्यादा, किसी के पास कम। तो कहा गया कि भैया हम सोने का प्रयोग कर सकते हैं, सोने का टुकड़े का प्रयोग कर सकते हैं, चांदी का प्रयोग कर सकते हैं, हम गाय का। जैसे अगर हम वैदिक काल पढ़ेंगे तो वैदिक काल में मुद्रा के रूप में किसको देखा जाता था, गाय को देखा जाता था कि भैया किसी के पास गाय है उसके पास बहुत ज्यादा मुद्रा है। ठीक इसी तरह से वर्तमान समय में भी अगर देखें तो किसी के पास सोना है तो मुद्रा खूब है, किसी के पास चांदी है तो खूब मुद्रा है, और घोड़ा भी है तो खूब मुद्रा है, क्योंकि इनका सबका क्या है, अपना एक मौद्रिक मूल्य है, और एक मौद्रिक मूल्य है। कुल मिलाकर जो बार्टर सिस्टम था, तो बार्टर सिस्टम से आगे बढ़कर हम लोगों ने जो सिस्टम अपनाया वह था कमोडिटी मनी। और कमोडिटी मनी में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग वस्तुओं को व्यापार का या मुद्रा का माध्यम माना गया। कई जगहों पर गाय को माना गया, कई जगहों पर भेड़ और बकरी को मुद्रा के रूप में प्रयोग किया गया, कई जगहों पर घोड़ों को प्रयोग किया गया, कई जगहों पर सोने और चांदी के बने हुए सोना और चांदी के टुकड़ों का प्रयोग किया गया। तो क्या हम लोग पण्य मुद्रा को समझ पाए? पण्य मुद्रा, तो क्या ये जो पण्य मुद्राएं रही होंगी, जितनी भी पण्य मुद्राएं या कमोडिटी है ना मनी रही होंगी, क्या इनका मूल्य एक समान रहा होगा? क्या इनका जो मूल्य है एक समान रहा होगा? तो आपका उत्तर होगा बिल्कुल भी नहीं, इन बिल्कुल भी नहीं। सोने और चांदी का, अब देखो मान लो किसी समाज में, किसी व्यवस्था में सोने और चांदी दोनों को ही हम व्यापार के रूप में, मुद्रा के रूप में प्रयोग कर रहे हैं, तो क्या दोनों का मुद्रा का मूल्य एक जैसा होगा? नहीं। दूसरा, सोने का कोई टुकड़ा बड़ा हो सकता है, कोई छोटा हो सकता है, तो इनका मूल्य एक समान नहीं रहा होगा, ठीक है, कम ज्यादा रहा होगा। अब देखिए, तो ये पहले ये तो कमोडिटी मनी आई, लेकिन कमोडिटी मनी भी बहुत ज्यादा व्यवहारिक नहीं थी, व्यवहारिक इसलिए नहीं थी क्योंकि जैसे जैसे व्यापारी वर्ग का उदय हुआ, व्यापारी वर्ग, तो व्यापारिक वर्ग क्या करता है, एक स्थान से सामान खरीदता है और दूसरी स्थान पर दूसरे स्थान पर सामान को लाकर क्या करता है, वह बेचता है। अब दूसरे स्थान पर सामान को बेचना है, खरीदना है, अब वो क्या करेगा, सोना ढोकर लेकर जाएगा, चांदी ढोकर लेकर जाएगा, क्या गायों के झुंड को लेकर जाएगा, क्या घोड़े के झुंड को लेकर जाएगा? नहीं ना। तो यहां पर क्या हुआ कि धातु व्यापारी वर्ग ने कहा कि ऐसा करते हैं कि चाहे सोना हो या चांदी हो, हम उसको व्यवस्थित कर देते हैं कि सोने के हम एक फिक्स साइज के कुछ टुकड़े निकाल लेते हैं जिनको हम धातु सोने के सिक्के कह सकते हैं। हम चांदी के कुछ सिक्के बना लेते हैं और उनका मूल्य निश्चित कर लेते हैं कि भैया एक सोने का टुकड़ा देंगे तो हमको तुम इतना गेहूं देना, इतने घोड़े देना, इतने हाथी देना, वगैरह वगैरह। ठीक इसी तरह से चांदी का। तो इस तरह से क्या हुआ, आगे चलकर व्यापारी वर्ग के द्वारा धातु मुद्राएं अस्तित्व में आई। तो पहले बार्टर सिस्टम आया, एक सेकंड, पहले सबसे पहले बार्टर सिस्टम आया, फिर क्या आया, कमोडिटी मनी आया, और फिर उसके बाद धातु मुद्राएं आई। अब धातु मुद्राएं में हर समय पर अलग-अलग समय काल में अलग-अलग देशों में अलग-अलग धातुओं का प्रयोग किया गया। तो कुछ जगहों पर चांदी के सिक्के, कुछ जगहों पर सोने के सिक्के, कुछ जगहों पर एल्यूमिनियम के, कुछ जगहों पर तांबे के, अलग-अलग समाज में अलग-अलग मुद्राओं का स्वरूप हमें देखने को मिलता है। तो ये धातु मुद्राएं हैं। अभी जो धातु मुद्राएं आई, सबसे पहले व्यापारिक वर्ग ने अपने पास जो धातुएं थी उसने क्या किया, उसको सिक्के में कन्वर्ट किया और वह अपना व्यापार करने लगा। उसने कहा दूसरे व्यापारी से, भैया ये हमारे पास चांदी है, ये चांदी का हमने सिक्का बनाया, हम तुम जब भी व्यापार करेंगे, तुम भी बड़े व्यापारी, हम भी बड़े व्यापारी, तो हम जब व्यापार करेंगे तो तुम मुझे इसी प्रकार का सिक्का देना, तुम अपने सिक्के बना लो सोने के, मैं अपने सोने के सिक्के बना लेता हूं, तुम चांदी के अपने सिक्के बना लो, चांदी। इस तरह से एक व्यवस्था हुई और व्यापारी धातुओं के लेन देन के माध्यम से व्यापार करने लगे। पहले तो जो राजा थे उन्होंने क्या किया, राजा ने इस धातु मुद्राओं के प्रति उदासीनता दिखाया। उनको लगा अरे ठीक है, हमको तो कर अपनी मुद्रा में, जैसे उनको कर चाहिए जिस रूप में कि भैया अनाज के रूप में चाहिए, है ना, किसी वस्तु के रूप में चाहिए, तो उनको बस कर मिलता रहे, वह उदासीन बने रहे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि भाई मुद्राओं का बहुत बड़ा योगदान है, तो धीरे धीरे जो राजा और महाराजा थे उन्होंने क्या किया, ये जो धातु की मुद्राएं थी इनका खुद जो है कि इनको निकालना चालू किया, इनको जारी करना चालू किया। तो जैसे जैसे राज्य और समाज आगे बढ़ता चला गया, ये धातु मुद्राओं का स्कोप क्या है, बढ़ता चला गया। ठीक है, अब धातु मुद्राएं जब बनी होंगे तो कौन कौन सी मुद्राएं, ये सोने की रही होंगे, ये चांदी की रही होंगी, है ना, ये तांबे की रही होंगी, ये मिक्स की रही होंगी, है ना, मिक्स जो है कि आ, मिट, आ, जो है कि मेटल की रही होंगी, किसी भी रूप में रही होंगी, लेकिन धीरे धीरे हमें ये देखता है कि धातु मुद्राएं आने लगी। क्या यहां तक क्लियर हो गया? सब लोग बताइए। ठीक है, क्या यहां तक क्लियर हो गया? यहां तक क्लियर? सब लोग बताइए, जल्दी जल्दी बताइए। क्लियर? मजा आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं? एकदम छप जाना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए, एकदम क्लियर। चल चले, तो ये था पुराने समय की बात। अब हम आ जाते हैं कि भाई देखो, यही राजा और महाराजा थे और फिर इन्हीं से क्या हुआ, आधुनिक राज्य बने, आधुनिक राज्य बने। और जितने भी आप आधुनिक राज्य देखते हैं तो आधुनिक, प्रत्येक आधुनिक राज्य ने, आधुनिक राज्य की, प्रत्येक आधुनिक राज्य की क्या है, अपनी एक निश्चित सीमा है, और इस निश्चित सीमा में वह किसी मुद्रा को, वह किसी वस्तु को, एक सेकेंड, प्रत्येक आधुनिक समाज किसी न किसी वस्तु को, किसी न किसी वस्तु को वह क्या करता है, मुद्रा के रूप में प्रयोग करता है, वह मुद्रा के रूप में प्रयोग करता है। अब ये जो मुद्रा का रूप प्रयोग है वह किस रूप में हो सकता है? वह हो सकता है कागज के टुकड़े के रूप में हो, या फिर हो सकता है वह सिक्के के रूप में हो, है ना, सिक्के के रूप में हो, अर्थात वह कोई धातु का भाग हो सकता है किसी रूप में। लेकिन प्रत्येक आधुनिक समाज या राज्य में कोई ना कोई मुद्रा होगी। जैसे आधुनिक राज्य का मतलब है कि हम बात करें अपने देश भारत की, तो हमारे यहां पर क्या चलता है, रुपया चलता है। ठीक इसी तरह से पाकिस्तान की बात करें, यहां पर भी कुछ चलता होगा। हम ठीक इसी तरह से यूएसए की बात करें तो यहां पर भी कुछ चलता होगा। ये चल रहा है। तो सभी देश क्या करते हैं, अपने क्षेत्र में कुछ किसी न किसी मुद्रा को चलाते हैं, और वह जो मुद्रा हो सकती है या तो कागज के रूप में हो सकती है, ये सिक्के के रूप में हो सकती है, या फिर वो किसी और रूप में भी हो सकती है। लेकिन कोई ना कोई एक ऐसी मुद्रा होगी जिसके माध्यम से आधुनिक राज्य क्या करता होगा, ध्यान दीजिएगा, वह अपने घरेलू बाजार में, घरेलू बाजार में उस मुद्रा के माध्यम से खरीदने और बेचने की क्षमता देता होगा। और ठीक इसी तरह से वह अपनी मुद्रा के माध्यम से अंतरराष्ट्रीय बा-, अंतरराष्ट्रीय बाजार से, है ना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से भी कुछ चीजों को वह खरीदने और बिक्री करने की क्षमता देखना हो। जैसे हमारा रुपया जो है, तो क्या वो घरेलू बाजार के लिए हमारे लिए रुपए का काम नहीं करता है? क्या हम मुद्रा जो हमारे यहाँ पर सिक्का है या कागज का टुकड़ा है, हम उसको घरेलू बाजार में लेकर जाते हैं, क्या हमसे कोई मना कर सकता है? हम कोई कह सकता है कि नहीं, हम गांधी जी वाला नोट नहीं लेंगे, हमें क्या कीजिए भगत सिंह जी वाला नोट ला कर दीजिए, या हमें सुभाष चंद्र बोस जी का फोटो लगा हुआ नोट ला कर दीजिए। जो मुद्रा पूरे देश के लिए चल रही है वो पूरे घरेलू बाजार में क्या होगी, सर्कुलेट होगी। और घरेलू बाजार में ये जो मुद्रा होगी क्या होगी, इस मुद्रा की अपनी क्रय शक्ति क्षमता होगी। होगी कि नहीं क्रय शक्ति क्षमता? मुद्रा का अर्थ ही क्या था कि भैया उसके पास खरीदने की क्षमता होगी। जैसे क्रय शक्ति क्षमता का मतलब मुद्राएं क्रय शक्ति क्षमता के अनुसार क्या होंगे, अलग होंगी। किसी मुद्रा पर अगर लिखा है कि वो दस रुपए का कागज का टुकड़ा है तो उसके खरीदने की क्षमता क्या है, दस रुपए के बराबर के सामान को। अगर उस पर लिखा है सौ रुपए, उस पर लिखा है पांच सौ रुपए, या उस पर कुछ और लिखा है, तो हर मुद्रा की खरीदने की अपनी अपनी क्षमता होगी। लेकिन ध्यान दीजिएगा, घरेलू बाजार में उस मुद्रा के द्वारा खरीदी जाने वाली क्षमता अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खरीदी जाने वाले सामान की क्षमता के बराबर नहीं हो सकता। कैसे? अगर मान लेते हैं मैं सौ रुपए लूं और सौ रुपए से मैं क्या करूं, मैं दुकान पर जाऊं और मैं उनसे कहूं कि भैया एक बिस्किट आता है पार्ले जी, आप मुझे ये दे दो। अब पार्ले जी दस रुपए का भी आता है, वह मुझे दस पैकेट दे सकते हैं। और दस पैकेट मैंने पार्ले जी लिया, मैंने उसमें पानी में डाल डाल के, दूध में डालकर, शरबत में, चाय में डालकर खूब खाया, छक कर खाया, पेट भर गया। अब देखिए मैंने सौ रुपए में दस पार्ले जी खरीद लिया, लेकिन क्या अब मैं इसी सौ रुपए को लेकर अमेरिका चला जाऊं तो आप कहेंगे कि सर आप इसको लेकर कैसे जाएंगे? तो मैं क्या करूंगा कि मैं जब एयरपोर्ट पर जाऊंगा तो एयरपोर्ट पर जो बैंक रहते हैं उनसे कहूंगा कि भाई मुझे आप क्या कीजिए, सौ रुपए के बराबर यूएसए का डॉलर दे दीजिए। और यूएसए का डॉलर वो जब मुझे सौ रुपए के बराबर दे देंगे तो मेरे पास क्या आ गया, डॉलर आ गया। मान लो मेरे पास लगभग वन पॉइंट टू फाइव डॉलर आया, इतने डॉलर के बराबर सौ रुपए में मुझे इतने डॉलर मिले। अब मैं इसको लेकर जाऊंगा तो क्या मैं वहां के बाजार में भी दस पार्ले जी की बिस्कुट खरीद सकता हूं? तो आप कहेंगे नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि वहां पर महंगाई, वहां पर उसका जो मूल्य है वो अलग हो सकता है। जैसे आप देखते हैं आपके यहां पर जो समोसा है, आपके यहां पर जो चाय है वह कम में मिलती है, लेकिन जब आप बड़े शहरों में जाते हैं वही चाय, वही समोसे का मूल्य क्या हो जाता है, बढ़ा हुआ मिलता है। तो दरअसल अपने गांव में आप पांच या दस रुपए में जितनी चीजें खरीदते हैं, क्या आप बाहर बाहर बाजार में जाकर उतना खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते। तो आप सोचो जब देश चेंज होगा तो क्या देश में अगर हम अमेरिका चले गए, यूरोप चले गए, तो क्या हम अपनी मुद्रा को उतना खरीद पाएंगे? नहीं खरीद पाएंगे। अर्थात ध्यान दीजिएगा, मेरा समझाने का पॉइंट ये है कि आधुनिक जो राज्य होते हैं, प्रत्येक राज्य की अपनी मुद्रा होती है और उस मुद्रा का क्रय शक्ति क्षमता देश के अंदर और देश के बाहर अलग अलग होती है। क्या हम ये बात भी समझ पाए? सब लोग बताइए, क्या हम यहां तक बात समझ पाए? सब लोग, सब लोग बताओ, आसान है कि नहीं? आप ही बताओ कितना आसान विषय है कि नहीं है, है ना? आसान है नहीं? अब इसी तरह से पार्ले जी खाएंगे, जलेबी खाएंगे, चाय समोसा बिस्किट खाते हुए पूरा सेगमेंट हमारा कंप्लीट हो जाएगा, है ना? ओके, अच्छा, सेशन को लाइक और को शेयर कौन करेगा? मतलब कहां से किसको कहें, है ना, कहां जाए पैसा देने, भैया पैसा ले लो, है ना, सेशन को लाइक और शेयर कर दो। चलो ये भगवान, चलो अब आते हैं असली चीज पर। अब हमने ये समझा कि मुद्रा के विषय में हमारी थोड़ी सी बेसिक जानकारी बढ़ी। अब हम थोड़ा सा मुद्रा के प्रकार को पर समझते हैं। मुद्रा के प्रकार, ठीक है। अब मुद्रा के अगर हम प्रकार को देखें तो मुद्राओं को सबसे पहले हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक फ्लो चार्ट बनाइएगा मेरे साथ, बहुत सी चीजें इसमें जोड़ते चलूंगा, ठीक। एक होती है वास्तविक मुद्रा, अभी मैं बताऊंगा क्या होता है, पहले फ्लो चार्ट बना लीजिए। वास्तविक मुद्रा, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे रियल मनी, रियल मनी, ठीक। दूसरा होता है स्वीकार्य मुद्रा, स्वीकार्य मुद्रा, ठीक है, एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबल मनी, ठीक है। अब हम यहां से अपनी जर्नी को स्टार्ट करने वाले हैं कि सबसे पहले ये देखेंगे कि वास्तविक मुद्रा क्या होती है। अब जब वास्तविक मुद्रा की बात करेंगे तो हमें पता चलेगा कि इसके भी कुछ विभाजन होते हैं। ये भी क्या हो सकती है, ये धातु मुद्रा हो सकती है, है ना, या फिर यह कागज के रूप में हो सकती है। अब धातु के रूप में होगी तो इसको मेटेलिक, जो मेटेलिक मनी बोलेंगे, और कागज के रूप में होगी तो इसको कागज मनी बोलेंगे। तो यहां पर इसको लिख लीजिए, इसको हम पेपर मनी के रूप में देखने वाले हैं, और इसी को आगे चलकर हम लोग कहेंगे फिएट मनी। तो हम ये देखेंगे कि आखिरी कागज मनी या फिएट मनी क्या होती है, ठीक है। उससे पहले हमें ये देखना होगा ये जो धातु मुद्रा होती है ये क्या होती है और क्या होती है और कितने प्रकार की होती है। तो यहां पर एक देखेंगे, हमें मालूम चलेगा कि धातु मुद्राएं भी अलग-अलग प्रकार की होती हैं। एक धातु मुद्रा जिसको हम मानक मुद्रा कहेंगे, एक मानक मुद्रा के रूप में होगी। एक धातु की ही बनी हुई मुद्रा होगी जिसको हम प्रतीक मुद्रा कहेंगे, और एक होगी सहायक मुद्रा।
एक होगी सहायक मुद्रा। और इसमें अभी हम बहुत सी, बहुत से प्रकार को इसमें जोड़ेंगे। जैसे अभी हम देखेंगे कि आखिर हार्ड करेंसी क्या होती है, इसी में हम देखेंगे हार्ड करेंसी क्या होती है, इसी में हम देखेंगे आगे चलकर अभी सॉफ्ट करेंसी क्या होती है, सॉफ्ट करेंसी क्या होती है ना। इसी में हम देखेंगे कि आखिर हॉट करेंसी क्या होती है, हॉट किसको बोलते हैं। हम बहुत सी चीजों को देखने वाले हैं, लेकिन हम अपनी जर्नी सबसे पहले यहां से आगे बढ़ेंगे। तो क्या हम लोगों ने ये फ्लो चार्ट बना लिया? बहुत सी चीजों को हम देखते हुए आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक एक करके। तो सबसे पहले हम वास्तविक मुद्रा से अपनी बात को स्टार्ट करेंगे। क्लियर? ये बना लिया आप लोगों ने? यहां तक बना लीजिए, जल्दी जल्दी बना लीजिए, जल्दी जल्दी बना लीजिए। बहुत पढ़ना बच्चों, बहुत पढ़ना है। आप लोग जल्दी तो नहीं है ना, अच्छे से पढ़ रहे हैं ना, बनाते रहिए। जो बीच में क्लास छोड़े समझ जाइएगा तुम्हारे लिए विषय आसान नहीं है। कोई क्लास छोड़ के जाए तो समझ जाइएगा उनके लिए विषय कठिन होने वाला है। यहां तक क्लियर? चल अब आइए एक एक करके समझते हैं। ये फ्लो चार्ट मैंने सिर्फ इसलिए आपको बताया कि आपको डायरेक्शन पता चल जाए कि किस डायरेक्शन में हम बढ़ रहे हैं। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं रियल मनी अर्थात वास्तविक मुद्रा पर। वास्तविक मुद्रा, इसको इंग्लिश में बोलते हैं रियल मनी, ठीक, इसको बोलते हैं रियल मनी। और सही बता रहा हूं, ये इतना आसान है ना, अभी आपको मजा आ जाएगा। एक बात बताओ, आप सब लोगों ने चूरन खरीदा है, है ना? पहले मतलब सोचो, हमें मानवता से भरोसा उठ चुका था बचपन में ही। हुआ क्या था कि हमने जैसा बताया कि हम अठन्नी चौवन्नी हमको मिलती थी, हम लेकर जाते थे, और हमने ये देखा कि एक चूरन वाला साइकिल पर चूरन बेचने आता है, और उसने वो क्या करता था, चूरन देता था और उस पर पीछे से नोट लगा होता था कि अठन्नी दो और पांच रुपए लो। और मुझे बड़ा अच्छा लगता था, अरे बताओ चूरन भी खाने को मिल रहा है, पांच रुपए भी मिल रहा है। तो मुझे लगता था ये अंकल जो आते हैं ना साइकिल वाले, ये भगवान है, ये सिर्फ और सिर्फ जो है कि हमें पैसा देने आते हैं। और मैंने बच्चों इस चक्कर में क्या किया, खूब चूरन खाया।
खूब पिटाई किया, दांत वो सब खराब हो गए। डेली घर पर जाकर पिटता था, लेकिन कैसे बताऊं, मुझे साइकिल वाले के अंदर एक भगवान दिखाई देता था। मैं घर वालों को कैसे बताता कि आपको पता नहीं है मैं आपसे बड़ा लखपति बनने वाला हूं। मैं पापा को कभी कह नहीं पाया, लेकिन मेरे मन में आ रहा था कि किसी ना किसी दिन मैं पापा को बताऊंगा कि मेरा बक्सा खोल लो, अपना बक्सा खोल लो, देखो कितने पैसे हैं। और मैंने ऐसे करके खूब ज्यादा धन संपत्ति और जो है कि मुद्रा अर्जित की। अब हुआ क्या, एक दिन मेरे पिताजी ने धर के हमको कूट दिया। कह रहे जब देखो चूरन खाते रहते हो, तुम कुछ नहीं कर पाए, वो निकल जाओगे हमारे घर से। हमने कहा हम जा रहे हैं आपके घर से। हमने अपना बक्सा उठाया और हमने कहा जा रहे हैं, लेकिन देख कर जाओ कि आपने कितनी बड़ी चीज खो दिया। और हमने खोला, हमने ये देखो पांच के नोट, दस के नोट, और हमने उनके ऐसे सामने रख दिया। अब उनके होश उड़ गए। उन्होंने कहा ये आदमी तुमको कहाँ मिला? तो मैंने कहा डेली अंकल जी आते हैं, वो आदमी नहीं है, वो भगवान है। उनके लिए सही से बोलिएगा, हमारे और आपके बीच का संबंध अब खत्म। अरे कहें तुमको बेवकूफ बना दिया वो आदमी। हमने कहा कैसे बेवकूफ बना दिया? उसने हमको चूरन खिला खिला कर जिंदा रखा, इतना लखपति बनाया, आपको क्या पता, आपने दिए पैसे कभी हमको? उन्होंने कहा ये नकली है। मैंने कहा नकली है? कह रहा हाँ। तो मैंने कहा ये नोट भी नकली और असली होता है क्या? तो कहें हाँ। इन्होंने कहा कि देखो ये मेरे पास पांच रुपया, ये असली है, ये वास्तविक मुद्रा है, ये जो तुम्हारे पास है ये वास्तविक मुद्रा नहीं है, रियल मनी नहीं है। ठीक, समझ गए? रियल मुद्रा, वास्तविक मुद्रा समझ गए? यही है बस। अब बताओ इससे भी आसान कोई विषय होगा? मेरे जीवन के इतने बुरे बुरे अनुभव है ना, मैं उन्हीं को बता बता के पूरा विषय आपको ऐसे ही मजेदार तरीके से समझा ले जाऊंगा, आसान होगा, है ना? ठीक। <laughs> चले, तो वास्तविक मुद्रा का मतलब क्या है? किसी देश की, किसी देश में, है ना, किसी देश में चलने वाली, चलने वाली, है ना, वैधानिक मुद्रा, वैधानिक मुद्रा या फिर लीगल टेंडर, या फिर लीगल टेंडर को हम क्या बोलते हैं? वास्तविक मुद्रा बोलते हैं। क्या आपको वो दिन याद है जब माननीय प्रधानमंत्री जी देश के सामने आए और देश के सामने आकर, है ना, देश के सामने आकर उन्होंने कहा कि आज के बाद, आज के बाद इस देश में यह इस प्रकार के नोट जो पुराने नोट थे वह लीगल टेंडर नहीं रहेंगे। तो वही टुकड़ा था जिसको लेकर हम इतराते थे, हम कहते थे देख रहे हो हजार हजार रुपए के नोटों की गड्डी देख रहे हो। कुछ दिन बाद क्या हुआ, वह लीगल टेंडर नहीं रहा। इसका मतलब वह वास्तविक मुद्रा का उसने मूल्य खो दिया। ठीक है, तो हमने कहा कि वास्तविक मुद्रा मतलब किसी देश में चलने वाली वैधानिक मुद्रा, अर्थात प्रत्येक देश, प्रत्येक देश अपने यहां, अपने यहां जिस मुद्रा को, जिस मुद्रा को मान्यता प्रदान करता है, प्रदान करता है, जिसके माध्यम से आप सभी प्रकार की खरीद और बिक्री वैधानिक तरीके से कर सकते हैं, वह क्या है, आपकी वास्तविक मुद्रा है। अब ध्यान देना, मैंने यहां पर एक शब्द दिया कि प्रत्येक देश अपने यहां जिस मुद्रा को मान्यता प्रदान करता है, मान्यता प्रदान करने का मतलब है क्या 500 की नोट की तरह दिखने वाले नोट, अभी एक सीरीज आई थी, वेब सीरीज थी शायद, पता नहीं मूवी थी कि या वेब सीरीज मुझे नहीं पता, उसका मैंने ट्रेलर देखा था। उसमें क्या होता है, एक आदमी, आदमी नहीं एक्टर, हाँ हाँ, एक एक्टर क्या करता है, खूब ढेर सारे नोट छाप देता है और नोट छाप कर वो कर रहा होता है। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा था कि पुलिस उसके पीछे क्यों पड़ी है। भाई उसमें भी गांधी जी दिख रहे हैं, उसमें भी सभी चीजें वैसे ही हैं, वो भी एक ही तरह का कागज है, तो उसमें दिक्कत क्या थी? दिक्कत ये थी कि उसको मान्यता प्रदान नहीं की गई थी। अर्थात अगर आप खुद से नोट छापने लगो तो क्या वो वास्तविक मुद्रा होगी? अगर आज आपको लगे अरे गुरुजी IAS वाईएस में कुछ ना रखा है ना, कुछ बड़ा करेगा भाई अपना, मैंने कहा क्या करेगा तू? अरे कुछ ना भाई, अब तो मैं नोट छापेगा। अब नोट छापने लगे तो क्या वह वास्तविक मुद्रा है? नहीं, वह लीगल टेंडर, टेंडर नहीं है, इलीगल मनी होगी। ध्यान दीजिएगा, है ना। अर्थात वास्तविक मुद्रा का मतलब यह है कि जिस मुद्रा को सरकार ने या फिर वहां के केंद्रीय बैंक ने, वहां के केंद्रीय बैंक ने, है ना, विनिमय का, विनिमय का माध्यम बनाया हो। विनियम, विनिमय का, विनिमय का मतलब होता है एक्सचेंज का। जैसे आप पैसे लेकर जाते हो, आप कपड़ा खरीद लाते हो, मोबाइल खरीद लाते हो, विनिमय ही तो कर रहे, पैसा के माध्यम से आप खरीदने की क्षमता जिस करेंसी में प्राप्त करते हैं वही क्या है, आपका वास्तविक मुद्रा होगी। ठीक है, और ये जो वास्तविक मुद्रा होगी क्या सभी देशों की एक ही होगी? सभी देशों की एक ही होगी?
एक ही होगी। तो यहां पर ध्यान देना, थोड़ा सा सतर्कता, सभी देशों की एक ही होगी, इसका दो। अगर हम घरेलू बाजार में देखें, घरेलू बाजार में सभी देशों की एक ही होगी, तो घरेलू बाजार में नहीं। जैसे क्या हम अपना रुपया लेकर हम पाकिस्तान में जा सकते हैं, चला सकते हैं? नहीं। क्या पाकिस्तान का रुपया हमारे घरेलू बाजार में चल सकता? नहीं। क्या हम अपना रुपया लेकर हम जो है कि अफ्रीका के किसी देश में चलाएं, चल जाएगा? नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। लेकिन क्या किसी देश की वास्तविक मुद्रा, ध्यान देना, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा भी हो सकती है? हाँ हो सकती है। तो ध्यान देना, अगर अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय बाजार में देखें तो हो सकता है कि किसी देश की वास्तविक मुद्रा अंतरराष्ट्रीय बाजार में कई देशों के द्वारा प्रयोग किया जाए। जैसे इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है? डॉलर, है ना। डॉलर का प्रयोग अमेरिका वाले लोग भी कर रहे हैं, कनाडा वाले, यूरोप वाले भी, हम लोग भी कर रहे हैं। ठीक है, तो I hope आप समझ पाए कि वास्तविक मुद्रा क्या होती है। तो किसी भी देश में जितनी मुद्राएं चल रही हैं वह उस देश की वास्तविक मुद्रा हुई। अर्थात किसी देश की लीगल जो टेंडर है जिसको वहां की सरकार, वहां की केंद्रीय बैंक ने, केंद्रीय संस्था ने जारी किया और उस पर वह क्या करता है, अपनी जिम्मेदारी लेता है। जैसे कि आप पचास रुपए सौ रुपए का नोट देखिए, कोई भी नोट देखिए, उसमें क्या लिखा था, मैं धारक को इतने रुपए अदा करने का वचन देता हूं। इसका मतलब, वचन का मतलब क्या है कि भैया आप उस रुपए को लेकर जाओ, किसी भी दुकान में चले जाओ, आप कहो कि भैया ऐसा करो, ये कपड़ा दे दो, ये सामान दे दो, ये दे दो, वो दे दो। अगर वह बिक रहा है तो कोई आपसे मना नहीं कर सकता कि नहीं भैया हम ये वाली मुद्रा नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि वास्तविक मुद्रा है। और जो मेरे पास थी, भगवान जी ने, है ना, वो अंकल जी ने, चूरन वाले अंकल जी ने दी थी, वह वास्तविक मुद्रा नहीं है। आप कोई मुद्रा छाप लोगे, वास्तविक मुद्रा नहीं है। ठीक है, बाहर के किसी देश से छपकर मुद्रा आ गई, वह वास्तविक मुद्रा नहीं है। क्या यह बात भी क्लियर हो गई? क्या यह बात भी ठीक? अब ध्यान देना, यहां पर एक लोगों का प्रश्न है, जेन्युइन प्रश्न है कि सर नेपाल का पैसा भारत में कहां च, क्यों चलता है? नेपाल का चलता है भारत में या भारत का नेपाल में चलता है? ऐसा होता है। अब ध्यान देना कि हमने यहां पर क्या लिखा है कि प्रत्येक देश अपने यहां जिस मुद्रा को मान्यता प्रदान करे। अगर दो देश ये समझौता कर लें कि भाई ऐसा करो कि आपकी जो मुद्रा है वो हमारे देश में भी और हमारी मुद्रा आपके देश में भी क्या होगी, वैलिड होगी, तो मान्यता ही तो प्रदान करना है। तो दो देश अगर क्या करें, एक दूसरे के से मान्यता प्राप्त कर लें, सरकारें मान्यता दे दें, तो क्या हो जाएगी, वास्तविक मुद्रा। वास्तविक मुद्रा का मतलब मुद्रा का वह रूप जो किसी देश में हर चीज को खरीदने की क्षमता रखती हो।
आप लेकर जाते हो, आप अगर आपके जेब में पैसे, क्यों कहा जाता है कि आपके जेब में पैसे हैं तो सब कुछ मिलता है? क्यों मिलता है? पैसा कौन सा है? गांधी जी वाला। क्या है वो? वास्तविक मुद्रा है। और वास्तविक मुद्रा है तो आप कभी भी उसको लेकर जाओगे, कोई मना नहीं कर सकता। आपको एक छोटी सी चीज बताता हूं, आपने देखा होगा बहुत से लोग क्या करते हैं, है ना, वह कॉइन्स इकट्ठा करते हैं और कॉइन्स इकट्ठा कर करके रखते हैं और फिर क्या करते हैं, कोई बड़ी चीज लेके जाते हैं। अब आईफोन वाले के पास पहुंच गए, क्या भैया एक एक दो दो रुपए के हैं, गिनो थोड़ा सा आराम से, आईफोन दे दो पहले हमको, तुम हमें आईफोन दे दो, हम चलाते रहे तुम गिनते रहो। वो मना नहीं कर सकता। क्यों नहीं मना कर सकता? लीगल टेंडर है, लीगल टेंडर को एक्सेप्ट ना करना, अरे राजद्रोह लग जाएगा भाई, केस हो जाएगा, जुर्माना भी ना हो लगा। तो क्या करता है कि हम थोड़ा मोबाइल चलाएं, हाँ ठीक ही है, नया वाला अच्छा कलर दिया है ना, अच्छा कितना हुआ, साठ हजार, हाँ अभी और गिनो, ये वाली पोटली गिनो, हाँ अच्छा अच्छा, क्या है, लीगल टेंडर है, ठीक। अब आइए, अब हमने वास्तविक मुद्रा देखा, ये अरे ये क्या हो गया, एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड दीजिएगा, मेरे पास जगह खाली पेज नहीं है। ओके ओके रुकिए रुकिए, मैं खाली कर लेता हूं, ठीक है, मैं मिटाऊंगा कुछ, है ना, इसको मिटा दूं एक बार, इसको मिटा दूं एक बार, देख लीजिए, आपको जो भी फोटो वगैरह लेना है ले लीजिए, मैं इसको मिटा दूं फिर आगे बढ़ जाता हूं, ठीक है। चल, तो इसको मैंने मिटा दिया, ठीक। अब देखिए, अब ये जो वास्तविक मुद्रा होती है ये भी दो प्रकार की होती है, मैंने आपको बताया था ना, ये जो वास्तविक मुद्रा है इसका भी हमने वर्गीकरण किया था, धातु मुद्रा और कागज मुद्रा, ठीक है। तो जो वास्तविक मुद्रा है ये भी दो रूप में हो सकती है। हो सकता है वास्तविक मुद्रा किसी धातु की बनी हो, अर्थात कोई देश क्या कर रहा हो, सिक्के चला रहा हो, सिक्के चला रहा हो, तो सिक्के समानता किससे बनते हैं, धातु से बनते हैं। तो ये क्या हो सकते हैं, वास्तविक मुद्रा एक धातु मुद्रा के रूप में भी हो सकती है, धातु मुद्रा के रूप में। और वास्तविक मुद्रा किसके रूप में हो सकती है, कागज मुद्रा के रूप में भी। तो इसको हम आगे देखेंगे, इसी को पेपर मनी बोलते हैं, इसी को फिएट मनी बोलते हैं। अब धातु मुद्रा का मतलब वह प्रत्येक वह मुद्रा, वह मुद्रा जो किसी धातु से निर्मित हो, जो किसी धातु से निर्मित हुई हो, निर्मित हुई हो, है ना, उसे हम धातु मुद्रा कहते हैं। अभी धातु में क्या हो सकता है? हो सकता है कि सोने की जो मुद्रा हो, सोने की धातु से बनी हो, चांदी की धातु से बनी हो, वह तांबे से बना हो, है ना, या फिर वह जो है कि लोहे का बना हो, किसी भी चीज का बना हो सकता है। ये सब क्या है? धातु। क्या हम लोगों ने कभी अपने इतिहास काल को अगर हम पढ़ते हैं तो क्या सोने, चांदी, तांबा या फिर किसी भी धातु के बने हुए सिक्कों की बात आती है? तो हम कहते हैं बिल्कुल आती है। तो अगर हम देखें तो हमारे समाज में अलग-अलग अलग-अलग देशों में अलग-अलग मुद्राएं, अलग-अलग धातु मुद्राएं प्रचलित रही हैं। और धातु मुद्राएं जो ये प्रचलित रही हैं, इनका आकार और प्रकार क्या होता है, अलग-अलग समाज में अलग-अलग रहता है। लेकिन अगर देखें तो लगभग सभी समाजों में धातु मुद्राएं अस्तित्व में आई थी। मैंने आपको बताया था अभी पीछे कि जो जब व्यापारी वर्ग का उदय हुआ तो उसने सबसे पहले, पानी पी लूं, पानी, ठीक, अभी अभी समय है बच्चों, अभी क्लास खत्म नहीं हो रही है, ठीक है। तो हमने कहा कि अलग-अलग आकार और प्रकार की मुद्राएं रही होंगे और अलग-अलग समाजों में चली, ठीक है। तो इसको बोलेंगे धातु मुद्रा। अभी हम कागज मुद्रा पर नहीं आएंगे। अब बताइए जो धातु मुद्राएं हैं, क्या धातु मुद्राएं हमेशा एक ही जैसे रही होंगे? क्या उनकी मोटाई, क्या उनका आकार, क्या उनका मूल्य एक ही जैसा रहा होगा? तो आप कहेंगे नहीं। अभी जो धातु मुद्राएं हैं इनके भी तीन वर्गीकरण किए जाते हैं। पहला है मानक मुद्रा, मानक मुद्रा, ठीक है, मानक मुद्रा ये किसका वर्गीकरण है? ये धातु का। यहां पर देखिए मैंने किया था मानक मुद्रा, प्रतीक मुद्रा और फिर सहायक मुद्रा, ठीक है। तो मानक मुद्रा, मानक मुद्रा का तात्पर्य उस वह धातु मुद्रा, वह, इसको मैं काट दे रहा हूं यहां से, है ना, नहीं तो कंफ्यूज हो जाए। वह धातु मुद्रा जिसका अंकित मूल्य, जिसका अंकित मूल्य है ना, उसमें निहित, उसमें निहित धातु के मूल्य के बराबर हो, धातु के मूल्य के बराबर हो, उसे हम क्या कहते हैं, मानक मुद्रा कहते हैं। उसे हम मानक मुद्रा कहते हैं। इसका मतलब यह है कि मान लो यहां पर एक कोई सिक्का है और इस पर लिखा है सौ रुपए। इसका मतलब है कि जब आप इसको लेकर किसी दुकान के पास गए, है ना, किसी शॉप के पास गए और आपने उससे कहा कि भाई हमें क्या करो, ये सौ रुपए का सामान दे दो, तो सौ रुपए का सामान दे दे, आप सौ रुपए का सामान ले आओ। और फिर क्या करो, आपका मन करे कि आप क्या करो, अपने घर परिवार में किसी व्यक्ति को दे दो, वह क्या करे, इस सौ रुपए को क्या करे, गला दे, इस सौ रुपए को गला दे और सौ रुपए को गला कर ये कोई धातु बना ले। मान लो ये चांदी का बना हुआ है और पिघलाकर चांदी के रूप में बना ले, तब भी चांदी का मूल्य भी क्या होना चाहिए, सौ रुपए होना चाहिए। अर्थात वह मानक मुद्रा से तात्पर्य उस मुद्रा, उस सिक्के से है, उस सिक्के से है जिसको अगर आप गला भी लोगे ना तो भी वह उतने रुपए की ही धातु रहेगी। अर्थात उसका जो अंकित मूल्य है दरअसल उसका ही मूल्य वो बताता है। सौ रुपए का आपके पास चांदी का सिक्का है, सिक्का कोई नहीं ले रहा, पुराना हो गया, मान लो उसकी मोहर हट गई, है ना, कुछ खराब हो गया, पेंट गिर गया, और पेंट गिर गया, कोई नहीं ले रहा, आप कुछ मत करो, उसको गला दो और गला कर क्या करो, सौ रुपए का वो आपको चांदी मिल गया, वह क्या हो गया, हम उसको बोलेंगे मानक मुद्रा। क्लियर? इसका मतलब है कि अगर यह जो मानक मुद्रा होगा इसको अगर आप गला दें, है ना, इसको आप पिघला दें, या फिर इसको आप गैर गैर मौद्रिक कार्यों के लिए, इसका अगर आप प्रयोग गैर मौद्रिक कार्यों के लिए करें, गैर मौद्रिक कार्यों के लिए क्या मतलब है कि भाई आप उसको खरीद बिक्री के रूप में नहीं, आप क्या करो कि हम तो क्या करेंगे, दस जो है कि चांदी के सिक्के लाएंगे और दस चांदी के सिक्के को लाकर हम उसको गलाएंगे और गलाकर क्या करेंगे, पायल बनाएंगे और पायल बनाकर क्या करेंगे, है ना, पत्नी को करवा चौथ वाले दिन क्या करेंगे, समर्पित करेंगे। तो आप ऐसा कर सकते हो, आपको बिल्कुल भी यहां पर नुकसान नहीं होगा। तो समझ गए, अब याद रह जाएगा एग्जाम्पल कि सौ क्या करना है, जितने की मुद्रा हो उतने की ही वस्तु आप उसको गलाकर प्राप्त कर पाओ, वही मानक मुद्रा है। ठीक, तो आसान भाषा में कहे कि कोई भी मुद्रा अगर उसके धातु का मूल्य, उसके धातु का मूल्य और उस पर जो अंकित मूल्य है, क्योंकि सिक्के पर क्या लिखा रहता है, पैसा लिखा रहता है, तो धातु का मूल्य और बराबर अंकित का मूल्य, उस पर अंकित मूल्य, यही पूछ लिया गया UPSC में कि उस मुद्रा को क्या कहेंगे जिसके धातु का मूल्य और उसका अंकित मूल्य एक समान है। अब लोग कहते हैं क्या कहेंगे, दस रुपए जितना अंकित मूल्य होगा उतने का सिक्का कहेंगे।
ठीक है, क्लियर। अब प्रश्न आएगा कि क्या इस समय हमारे देश में वर्तमान समय में, क्या वर्तमान समय में कोई हमारे पास है ना मानक मुद्रा है? तो इसका उत्तर है नहीं। हम इस समय कोई मानक मुद्रा एंजॉय नहीं कर रहे हैं, कोई नहीं चला रहा। लेकिन प्रश्न आएगा कि क्या कभी हमारे देश में मानक मुद्रा चली थी? तो हाँ चली थी। 1835 से लेकर 1893 तक हमारे यहां पर एक रुपए का सिक्का चलता था। तो जो 1835 से लेकर 1893 तक एक रुपए का सिक्का चलता था, अगर आप उस सिक्के को पिघला देते तो आपको एक ही रुपए प्राप्त होता था। इसी के कारण उसको हम मानक मुद्रा कहते थे। क्लियर है यहां तक? ठीक है। अब ज्यादा नहीं, दो मिनट की क्लास और बची है, दो मिनट की क्लास और बची है। पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, आर ओ आर ओ वालों सब पढ़ सकते हैं, सब पढ़ सकते हैं, स्टेट पीसीएस आर ओ आर ओ सब पढ़ सकते हैं। क्लियर यहां तक? एकदम क्लियर। तो इसको देखो फिर से मुझे मिटाना पड़ेगा। इसको आप क्या करो, नोट कर लो, फोटो खींचना फोटो खींच लो, है ना, नोट कर लीजिए, ज्यादा अच्छा है, फोटो वोटो का चक्कर मत पड़िए। ठीक है। तो अगर आप इसको कर लें, मैं इसको मिटा दूं और फिर आसानी से दो मिनट का बस और बचा हुआ है। समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ ही रहा कि नहीं आ ही रहा, बताओ, सही सही बताइए, आ ही रहा कि नहीं आ रहा? अच्छा आपको पता है ना, कल से आपकी एसए की क्लास है, कल से आपकी निबंध की क्लास है। कितने बजे? टू पीएम से। आज ही से होने वाली थी, लेकिन हमें अभी दो बजे जाना है। डॉक्टर साहब बुलाएंगे, आओ आओ, फ्री में पढ़ा रहे हैं। हमने कहा तो क्या हमारे लिए पैसा लेके आना? हमने कहा नहीं हमारे पास पैसा। कहा ठीक है, जमीन का कागज लेकर आना। तो हमने कहा वो भी नहीं, हम किराए पर रहते हैं। क्या तुम्हारी स्कूटी खड़ी करवा लेंगे? हमने कहा ठीक है। तो आज हम जाएंगे, अपनी स्कूटी खड़ी करेंगे, दवा लेकर आएंगे। ठीक है। मानक मुद्रा स्टैंडर्ड मनी हो गया, चलो अच्छा। अरे फिर से हटे इधर। तो हमने ये देखा कि जो धातु मुद्रा है, धातु मुद्रा अर्थात मेटेलिक मनी जो है, इसका एक प्रकार हुआ मानक मुद्रा। ठीक। दूसरा है प्रतीक मुद्रा। प्रतीक मुद्रा इंग्लिश में बोलते हैं सिंबॉलिक मनी, है ना, प्रतीक मुद्रा। प्रतीक मुद्रा बस इसी से जुड़ा हुआ है। मानक मुद्रा में क्या हो रहा था कि इसका जो धातु मूल्य था, धातु मूल्य बराबर क्या था, अंकित मूल्य के।
अंकित मूल्य के। यहां पर प्रतीक मुद्रा में क्या होगा, यहां पर जो धातु का मूल्य होगा वह अंकित मूल्य से, उसके अंकित मूल्य से कम होगा, अंकित मूल्य से कम। जैसे अगर आप अभी एक रुपए का सिक्का लो तो एक रुपए के सिक्के को गलाओगे तो जो आपको लोहा प्राप्त होगा क्या वह एक रुपए के बराबर है? नहीं। आप देखेंगे तो सिक्के का जो आकार है उसमें जो लोहे की मात्रा है वो घटती चली जा रही है, घटती चली जा रही है। पहले क्या हुआ था, बीच में ऐसा भी दौर आया था जब लोगों को पुराने वाले एक रुपए के सिक्के, लोहा महंगा हो गया तो पुराने वाले एक रुपए के जो सिक्के थे उसमें वजन काफी था, लोग गलाने लगे। सरकार ने कहा अभी बताते हैं, तो उसने क्या किया, लोहे का आकार उसमें जो भी आ, स्टील वगैरह लगता है उसका आकार कम कर दिया। तो इसको क्या कहेंगे, प्रतीक, सिंबॉलिक है, अर्थात इसका एक रुपए का मूल्य है, एक सिंबल के रूप में है, एक रुपए का धातु आपको प्राप्त नहीं होगा। ठीक है, तो अगर किसी मुद्रा को आप गलाओ, यहां पर अगर किसी मुद्रा को आप मेल्ट करो, गलाओ, और उससे जो धातु प्राप्त हो वह उसके अंकित मूल्य से कम हो, धातु का जो मूल्य है वह क्या हो, अंकित मूल्य से कम हो, तो हम कहेंगे वह क्या है, प्रतीक मुद्रा है। तो एक रुपए का सिक्का इसका अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है। अगला है सहायक मुद्रा। सहायक मुद्रा, अब जो सहायक मुद्रा होती है ना, वह भी क्या होती है, प्रतीक मुद्रा ही होती है, प्रतीक मुद्रा। और होता क्या है कि दरअसल ये सहायक मुद्राएं प्रतीक मुद्रा के साथ, प्रतीक मुद्रा के साथ या फिर प्रतीक मुद्रा की, प्रतीक मुद्रा की सहायता के लिए लाई जाती है। जैसे सबसे पहले एक रुपए का हमने सिक्का निकाला और हमने ये देखा कि भाई ये सिक्का चल रहा है, इसमें जो धातु लगा है वो उसका मूल्य एक रुपए से कम है। अब ऐसे ही हमने प्रतीक मूल्य की तरह अन्य सहायक सिक्के निकाल दिए। जैसे हम जितने भी सिक्के देखते हैं, जितने भी सिक्के, आप दो रुपए का ले लो, पांच रुपए का ले लो, दस रुपए का ले लो, आप बीस रुपए का ले लो, आप इससे बड़े मूल्य के जो सिक्के ले लो, ये सब क्या है, इनका ये प्रतीक मुद्रा का ही एग्जाम्पल है। इनको जब आप गलाएंगे तो इसमें मेटल क्या मिलेगा, जो दो रुपए वाला सिक्का है उसको गलाएंगे दो रुपए का धातु नहीं मिलेगा आपको। अगर आप दस रुपए को गलाते हैं और आपको लगे कि उसको अगर गलाएंगे तो उसका जो धातु का मूल्य हो सकता है डेढ़ से दो ही रुपए मिले, लेकिन वो क्या है, प्रतीक मुद्रा है, दस रुपए लिखा हुआ है उस पर। और ये सब क्यों चल रहा है, क्योंकि हमने एक प्रतीक मुद्रा को अपनाया और प्रतीक मुद्रा धूमधाम से चल रही है, तो इसकी सहायता के लिए ऐसे ही कुछ हमने मुद्राएं निकाल दी। जैसे आप जैसे हमें लगा कि इस क्लास में दस लोग बड़े अच्छे हैं, हमने कहा भैया ये बड़े अच्छे लोग हैं, है ना, इनका जो पोटेंशियल बहुत अच्छा है, और आप दस लोगों को फिर हमने देखा कि नहीं कुछ लोग इनसे थोड़े से कमजोर हैं लेकिन उनकी भी विशेषता ऐसी है, तो हमने और लोगों को सेलेक्ट कर लिया। ठीक इसी तरह से प्रतीक मुद्रा वह मुख्य मुद्रा है जिसका अंकित मूल्य उसके धातु मूल्य से क्या है, ज्यादा है। ध्यान देना, अंकित मूल्य क्या होगा, धातु मूल्य से ज्यादा होगा, है ना। धातु का मूल्य कम है, अंकित मूल्य ज्यादा है। तो हम प्रतीक मुद्राओं के साथ अन्य जो मुद्राएं जोड़ देते हैं, प्रतीक मुद्रा हमारी एक रुपया और इसके अलावा जितने भी सहायक मुद्राएं हैं सब उसकी सहायता के लिए आते हैं, लेकिन इनमें भी प्रतीक मुद्रा की विशेषता होती है। क्या ये बात क्लियर? अब बताओ क्या ये बात क्लियर हो गई? अब कल से हम क्या करेंगे, कल से हम पढ़ेंगे पेपर मनी, देखेंगे पेपर मनी कैसे बनती है और इसी को बोलते हैं फिएट मनी। कल यहीं से हम देखेंगे कि हार्ड मनी क्या होती है, हम देखेंगे सॉफ्ट मनी क्या होती है, हम देखेंगे हॉट मनी क्या होती है, है ना। कल बहुत से बैंकिंग मनी क्या होती है, बैंकिंग मनी क्या होती है, बहुत सी मनी के अभी हमें टाइप्स को देखते हुए पढ़ना है। और ये सभी चीजें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपकी जानकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट। अब मैं समाप्त करूं उससे पहले एक मिनट मुझे दीजिए। अब सभी लोग बताइए क्या ये चीज समझ में आई कि नहीं? क्या हम ये जो जर्नी स्टार्ट किए हैं, क्या आपको वास्तव में यहां पर लग रहा है कि नहीं ये विषय आसान है? क्या मैंने जो आपको इस स्टार्टिंग में बोला था कि ये विषय, एक सेकेंड, मैंने यहां पर जो बोला था कि इकोनॉमी आसान है, क्या ये आसान है कि नहीं? और अगर आसान है तो अभी वीडियो जब समाप्त होगा तो सब लोग, है ना, सब लोग, नहीं तो श्राप दे ही दी, हम बता ही रहे हैं, बहुत मेहनत किए हैं तुम्हारे लिए, तुम सुनत नहीं हो तो सब लोग अच्छा अच्छा कमेंट करके जाइएगा, बच्चों तक शेयर कीजिएगा सेशन को, ताकि इस निःशुल्क शैक्षिक अभियान को बढ़ाया जा सके। ठीक है, थैंक यू सो मच।